हेलो हेलो हेलो, कैसे हो बच्चों? फिर मिल रहे हैं हम JEE Challengers चैनल पे बाय PW। आज हम पढ़ेंगे third lecture of fluid mechanics, ठीक है, और इसी चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे, नई चीज़ें सीखेंगे, प्यार से बहुत सारी चीज़ें सीखेंगे, आगे बढ़ेंगे, ठीक है बच्चों। तो स्टार्ट करते हैं हम थर्ड लेक्चर फ्लूइड मैकेनिक्स का। क्या पढ़ेंगे हम फ्लूइड मैकेनिक्स के थर्ड लेक्चर में? थर्ड लेक्चर में क्या करेंगे? Surface Tension के कुछ सवाल करेंगे। Surface Tension के अगर मतलब होपफुली हमारे दो घंटे में कुछ सवाल हो जाए कवर। उसके अलावा हम पढ़ेंगे accelerated fluid. Accelerated fluid के कुछ बहुत ही अच्छे सवाल बच्चों में आपके लिए लेके आया हूँ, खास अलग से। बहुत ही प्यारा कंसेप्ट है, बहुत ही अच्छा कंसेप्ट है और उसमें हम जो है चीज़ें सीखेंगे, अच्छे से सीखेंगे, ठीक है। और मिक्स्ड प्रॉब्लम हम करने वाले हैं। मेरा नाम हेमंत सिंघल है, मैंने खुद ने जेई निकाली थी आज से बीस साल पहले। मेरी एडवांस में बासठ रैंक आई थी, मेंस में सत्तर, उस समय अलग नाम थे, स्क्रीनर और मेंस नाम था, ठीक है। और काफ़ी सालों से मैं आप जैसे बच्चों को पढ़ा रहा हूँ एंड आई होप कि आप खूब अच्छा करें, आई एस वाई एस बने, अपनी यूनिकॉर्न डेकाकॉर्न बनाए और मुझे जरूर याद रखें, ठीक है बच्चों। तो स्टार्ट करते हैं हम फ्लूइड मैकेनिक्स, बहुत ही मेरा फेवरेट चैप्टर है, इसका थर्ड लेक्चर। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पे रहा ये, ठीक है। पहला ही सवाल accelerated fluid का है। तो बच्चों मैं स्क्रीन से बाहर चले जाता हूँ, आप सवाल देखिए, सवाल पढ़िए, सवाल को सॉल्व करने का पॉज कीजिए और फिर हम मिलके करेंगे इसको, ठीक है बच्चों। तो देखिए सवाल, ओके तो स्टार्ट करते हैं सवाल। सवाल में क्या दिया बच्चों, we have a cylindrical vessel which is filled with water. एक सिलेंड्रिकल वेसल है, उसको हमने पानी से भर के रिलीज किया है। Filled with water is released on a fixed inclined plane. We have released it on a fixed inclined plane of angle theta as shown in the figure, ठीक है। जैसा कि फिगर में बताया गया है उस तरह के इंक्लाइन पे हमने एक सिलेंडर रिलीज किया है। The friction coefficient of surface with vessel is mu. Friction वाली सरफेस है, सरफेस का कोफिशिएंट जो है वो म्यू है, ठीक है। Then the constant angle made by the surface of the water, surface of the water का constant angle made by the surface of water with incline, incline के साथ एंगल पूछा है, तो ये इंक्लाइन का एंगल है और ये वाटर सरफेस का एंगल है, ये एंगल फाई है, थीटा तो हो नहीं सकता, थीटा हम यूज कर चुके हैं बच्चों। तो ये फाई एंगल हमें पूछा है, विल बी नेग्लेक्ट विस्कोसिटी और ऑब्वियसली लिक्विड स्टेबल हो चुका है, ठीक है। तो पूछा है हमें, किस केस में पूछा है, जब mu less than tan theta है, जब mu greater than tan theta है और जब म्यू जीरो है। तो सबसे पहले हम कर लेते हैं बच्चों, जब हमारा क्या है, म्यू जो है वो ग्रेटर देन टेन थीटा है। जब mu greater than tan theta होता है तो एक्सेलरेशन क्या होता है बच्चों, जीरो होता है, क्योंकि हमारा एक्सेलरेशन क्या होता है, एक्सेलरेशन हमारा होता है g sine theta minus mu g cos theta, ठीक है। अगर mu greater than tan theta होता है तो ये टर्म नेगेटिव हो जाती है और ऊपर तो जा नहीं सकता, इसलिए एक्सेलरेशन जीरो होता है। तो mu greater than tan theta के केस में एक्सेलरेशन जीरो होगा। If mu is greater than tan theta then a हमारा जो त्वरण है बच्चों वो क्या है, जीरो है, ठीक है। तो एक गिलास जो है चुपचाप रखा हुआ है इंक्लाइन प्लेन पे, सरफेस का एंगल क्या होगा ये हमें पूछा है, ठीक है, ठीक है। तो ये तो बहुत आसान पार्ट है। अगर कोई भी गिलास है, कोई भी शेप है जो स्टेशनरी है ग्राउंड पे या ऐसे पड़ा हुआ है गिलास, ठीक है, तो कहीं भी हो, किसी भी तरह से पड़ा हो, कोई भी सरफेस में पानी पड़ा हो, ठीक है, यहाँ पे तो पानी क्या होता है हमेशा ग्राउंड के पैरेलल होता है। पानी क्या होता है बच्चों, ग्राउंड के पैरेलल होता है, ठीक है। पानी का जो सरफेस होती है वो हमेशा जी इफेक्टिव के जो होती है वो परपेंडिकुलर होती है, ठीक है। अब जी इफेक्टिव जी के बराबर है, वो कहीं जा तो रहा नहीं है, ठीक है। एक्सीलरेटेड में जी इफेक्टिव कैसे निकालते हैं हमें पता है। तो काम की बात हम जो कर रहे थे, काम की बात क्या कर रहे थे बच्चों, कि अगर हमारा ये जो है पानी की सरफेस जो है हमेशा जी इफेक्टिव के परपेंडिकुलर होती है। जी इफेक्टिव क्या होता है, एक्सीलरेटेड में जी इफेक्टिव, जैसे अगर ये आपकी कार है, ये बच्चों आपकी कार है, इसका एक्सेलरेशन इधर है तो जी नीचे होता है, ए इधर होता है, और जी इफेक्टिव इन दोनों का रिजल्टेंट होता है, उसकी वैल्यू होती है root G square plus A square, और ये एंगल थीटा है, तो ये आपको याद होना चाहिए, टेन थीटा बराबर ए बाय जी होता है। और अगर इस गाड़ी में हम कोई पेंडुलम लटका दें, इस गाड़ी में हम कोई पेंडुलम लटका दें तो जी इफेक्टिव के डायरेक्शन में जाता है, ठीक है। और अगर इस गाड़ी में हम पानी भर दें, इस गाड़ी में अगर हम पानी भर दें तो उसकी जो सरफेस होती है वो जी इफेक्टिव के परपेंडिकुलर होती है। और जी इफेक्टिव कैसे निकाल सकते हैं, लिफ्ट ऊपर जा रही नीचे जा रही है, उससे डायरेक्शन नहीं बदलता, पर जी इफेक्टिव की वैल्यू बदलती है, उसका भी सवाल करेंगे हम, ठीक है। और क्या हो सकता है, बॉडी चार्ज हो सकती है, बॉडी चार्ज हो सकती है और इलेक्ट्रिक फील्ड हो सकता है बच्चों। तो इलेक्ट्रिक फील्ड के केस में भी हमारा जो होता है इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन की वजह से जी इफेक्टिव हम निकाल सकते हैं, ठीक है। तो इस फ्रेम में हम जाके तो जी इफेक्टिव जो है बहुत ही पावरफुल टूल होता है। तो जी इफेक्टिव के परपेंडिकुलर हमारा वाटर का सरफेस होता है। तो ये जो चीज़ है ये हम कहीं लिख लेते हैं बच्चों अच्छे से ध्यान से, सरफेस ऑफ लिक्विड, वाटर होना जरूरी तो है नहीं, इज परपेंडिकुलर, जब वो स्टेबल है, जब हिलोरे खा रही है तब की बात नहीं कर रहे, जो स्टेबल है, is perpendicular to direction, direction of G effective, ठीक है। तो ये हमें पता होना चाहिए। और ऑब्वियसली हमने खुद ने देखा, आज तो पैदा हुए नहीं हम, कि कोई भी पानी कहीं भी रखा हो तो वो क्या होता है, ग्राउंड के पैरेलल होता है, ठीक है। तो जब हमारा इंक्लाइन पे ए बराबर जीरो है या mu is greater than tan theta है, तो इस केस में पानी जो होगा वो ग्राउंड के पैरेलल होगा। गिलास में जो पानी होगा क्या होगा, ग्राउंड के पैरेलल होगा। एंगल थीटा है, ठीक है। तो यहाँ से कितना एंगल बनाएगा बच्चों, यहाँ से कितना एंगल बनाएगा, ये एंगल थीटा है तो भी एंगल थीटा होगा, ठीक है। तो आ, हमें क्या कहा गया है, थीटा, ठीक है। Angle with incline is theta, तो इस पार्ट का हमारा आंसर होगा थीटा। थीटा कैसे लिखें, ऐसे लिख लेते हैं, angle with incline is theta. तो एक्सिलरेटेड लिक्विड के सवाल कराने थे तो पहला पार्ट तो बिना एक्सिलरेशन के करा दिया, कोई बात नहीं, आप एक्सिलरेशन कराएंगे, ठीक है। अब दूसरा केस क्या है, mu is greater than tan theta then A zero. और एक और केस क्या है, जब म्यू जीरो, जब कोई वो ना हो, ठीक है, जब क्या हो हमारा वो एक्सिलरेटेड ही नहीं है, एक्सिलरेटेड ही नहीं है, नहीं फ्रिक्शन ही नहीं है, ठीक है। तो अगर म्यू इक्वल्स टू जीरो है तो कोई इंक्लाइन पे जा रहा है तो उसका एक्सेलरेशन कितना होगा, एक्सेलरेशन होगा जी साइन थीटा, उसका एक्सेलरेशन कितना होगा बच्चों, जी साइन थीटा होगा, ठीक है। तो हमने क्या कहा था, अगर बॉडी का एक्सेलरेशन, हमने ये कहा था अगर बॉडी का एक्सेलरेशन इधर ए है इधर जी है, तो हम क्या करते हैं, उस पर पीछे की तरफ एक्सेलरेशन लगा लेते हैं, उस फ्रेम में चले जाते हैं। जी इफेक्टिव निकालने के लिए क्या करते हैं, उसके रिलेटिव निकाल लेते हैं, तो ए वो पीछे की ओर लगा लेते हैं। सूडो फोर्स मान लो या रिलेटिव एक्सेलरेशन ले लो, ठीक है, कुछ भी ले लो, बॉडी एक्सेलरेटेड है तो बॉडी की फ्रेम में जो बॉडी है इस फ्रेम से मैं जो है उस पर पीछे की तरफ एक्सेलरेशन हो जाएगा रिलेटिव, तो यहाँ हमारा जी इफेक्टिव आ जाता है और ये एंगल थीटा हो जाता है, ठीक है। तो ये जो है हमारा पानी है, ये हमारा पानी है, ठीक है। अब ये जो है यहाँ पे इसके अंदर पानी है, तो इस पे बेसिकली जी तो इधर लग रहा है, इस तरफ एक्सेलरेशन है जो जी साइन थीटा के बराबर है, ठीक है, इस तरह एक्सेलरेशन है जी साइन थीटा के बराबर है। तो जब हम इसका जी इफेक्टिव निकालेंगे तो जी तो नीचे लग रहा है और ऊपर जो है हम एक्सेलरेशन का रिलेटिव लेके ऊपर की तरफ जी साइन थीटा ले लेंगे। अब इस जी के अगर हम कंपोनेंट करें, जी कॉस थीटा और इधर होगा जी साइन थीटा, ठीक है, तो ये कंपोनेंट और ये कंपोनेंट एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। आ रही बात समझ में? ठीक है, क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ मैं बताता हूँ। देखो यहाँ पे एक बॉडी है, ये गाड़ी है, इस गाड़ी का इंक्लाइन पे एक्सेलरेशन इस तरफ जी साइन थीटा है, ठीक है। तो जी इफेक्टिव निकालने के लिए हम क्या करते हैं, इस गाड़ी के अंदर चले जाते हैं, तो इस गाड़ी का एक्सेलरेशन इसको पीछे की तरफ दे देते हैं जी साइन थीटा। अब उसके अलावा हमारा जो नॉर्मल जी है वो है ही, तो अगर हमें रिजल्टेंट निकालना है तो हम क्या करते हैं, नॉर्मल जी के कंपोनेंट करते हैं जी कॉस थीटा और इधर जी साइन थीटा, ठीक है। तो हमारा जो इस फ्रेम में एक्सेलरेशन होता है, इस फ्रेम में एक्सेलरेशन सीधा सीधा इस तरफ हो जाता है। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब अगर इस गाड़ी में एक पेंडुलम लटका हुआ है तो वो पेंडुलम इस तरफ रहेगा, ठीक है। इस गाड़ी में एक आदमी खड़ा हुआ है, ठीक है, तो आदमी को जो है जी जो फील होगा वो इस तरफ फील होगा। आ रही बात समझ में, ठीक है। तो पेंडुलम इस तरफ लटकेगा, आदमी को जी जो होगा इस तरफ फील होगा, ठीक है। और अगर पानी की बात करें, पानी की बात करें तो पानी जो होती है सरफेस, ये है हमारा जी इफेक्टिव, ठीक है। और पानी की जो सरफेस होगी वो क्या होगी बच्चों, इस जी इफेक्टिव के परपेंडिकुलर होगी। ये हमारी क्या होगी, वाटर सरफेस, ठीक है। और ये अगर जी इफेक्टिव के परपेंडिकुलर है, अगर ये सरफेस हमारी क्या है बच्चों, जी इफेक्टिव के परपेंडिकुलर है बच्चों, तो क्या होगा, बेसिकली इस इंक्लाइन के ये सरफेस क्या हो गई, पैरेलल हो गई, ठीक है। तो हमारा जो होगा angle with incline, angle with incline क्या होगा, जीरो होगा। जब वो चिकनी सरफेस पे जा रहा है, ठीक है, क्या करना है बच्चों, कुछ नहीं करना है, ठीक है। एक पेंडुलम लटका लो, सीधी सी बात है, एक पेंडुलम लटका लो, पेंडुलम जिस डायरेक्शन में होगा वाटर की सरफेस उसके परपेंडिकुलर होगी। अच्छा, क्यों करती है फ्लूइड की सरफेस ऐसा, वाटर की सरफेस परपेंडिकुलर क्यों होती है? ये जो मैंने लिखा है स्टेटमेंट, surface of liquid is perpendicular to direction of G effective, क्यों होती है? क्योंकि वो शियर स्ट्रेस झेल नहीं पाती, ठीक है। वो क्या होता है, लिक्विड की प्रॉपर्टी, मेन प्रॉपर्टी क्या है, वो शियर स्ट्रेस नहीं झेल पाता। अगर पानी का इस, इस पे नेट एक्सेलरेशन, मान लो सरफेस ऐसी है हमारी, सरफेस ऐसी है, ठीक है, और ये बॉडी एक्सेलरेटेड ऐसे है, तो यहाँ पे क्या होगा, अंदर उसको पानी की फ्रेम में क्या होगा, यहाँ पे उसको सूडो फोर्स फील होगा, सूडो फोर्स फील होगा तो पीछे की ओर जाएगा, और पीछे की ओर जाएगा बाकी पानी उसको नहीं रोक सकता, ठीक है। अगर उस पर नेट फोर्स इधर लग रहा है, ये हमारा एम जी है और ये हमारा एम ए है, उस पर नेट फोर्स इधर लग रहा है तो वो झेल सकता है। अलोंग द सरफेस फोर्स नहीं लग सकता, पार्टिकल पे along the force surface force नहीं लग सकता, पानी जो है उस पर अलोंग द सरफेस फोर्स नहीं लग सकता, शियर स्ट्रेस लिक्विड सहन नहीं कर सकता। ठीक है बच्चों, तो ये हो गया हमारे, चूंकि इसका जी इफेक्टिव इधर आता है और याद रखना इंक्लाइन पे अगर कोई जी साइन थीटा से जा रहा है तो जी इफेक्टिव उसका ऑब्वियसली इंक्लाइन के परपेंडिकुलर आएगा, पेंडुलम इधर लटकेगा और उसकी वैल्यू जी कॉस थीटा होगी। ठीक है, तो mu equals to zero, A equals to G sine theta, तो उसमें हमारा angle with incline is theta, angle with incline is zero. ठीक है बच्चों, तो ये दो चीज़ें हमने यहाँ पे आसानी से निकाली, zero if mu is zero और mu is greater than tan theta then theta, ये दोनों ऑप्शन हमारे सही। म्यू ग्रेटर देन थीटा में क्या होगा बच्चों, वो स्टेशनरी, स्टेशनरी में पानी ग्राउंड के पैरेलल रहेगा, म्यू इक्वल्स टू जीरो में क्या रहेगा, वो इंक्लाइन के पैरेलल रहेगा। ये चाहे तो आप याद भी कर सकते हैं, आपको निकालना आना चाहिए। सबसे जो केस फंसता है वो है जब mu is less than tan theta. ठीक है बच्चों, तो इसको हम थोड़ा सा ध्यान से करते हैं बच्चों। हाँ, क्या कर रहे हैं हम, mu is less than tan theta. ठीक है, तो हमारा इंक्लाइन बना लेते हैं हम। क्या हुआ ये, ये हमारा हमने इंक्लाइन बना लिया। ठीक है, इसको लाइन को थोड़ा सा पैरेलल बनाते हैं, हाँ बच्चों, इंक्लाइन बना लिया और यहाँ पे हम एक इस तरह से इंक्लाइन बना लेते हैं। ठीक है बच्चों, अब क्या करना है हमें, जी इफेक्टिव निकालना है। क्या करना है हमें, जी इफेक्टिव निकालना है और कुछ नहीं करना है। ठीक है, तो बॉडी का, बॉडी पे यहाँ पे एक बॉडी रख लेता हूँ मैं, उस पर जी इफेक्टिव निकालना है मुझे। ठीक है, तो मेरी बॉडी हो गई, ये एंगल थीटा हो गया बच्चों। ठीक है, तो जी के कंपोनेंट कर लेता हूँ। एक कंपोनेंट इधर आएगा जी कॉस थीटा, पिछली बार यही बचा था, और एक कंपोनेंट इधर आएगा जी साइन थीटा। ठीक है, बॉडी का एक्सेलरेशन ए है, सूडो लगाते हैं पीछे की तरफ। ए की वैल्यू क्या होती है, when if mu equals mu is less than tan theta, तो मैंने शुरू में बताया था ना बच्चों, ए की वैल्यू क्या होती है, g sine theta minus mu g cos theta. ये हमारे एक्सेलरेशन की वैल्यू होती है। तो ये एक्सेलरेशन पीछे लगेगा, पीछे कितना लगेगा, जी साइन थीटा और minus mu g cos theta, minus mu g cos theta को मैं वापस माइनस है तो इसी तरफ लगा लेता हूँ, इस तरफ लगेगा म्यू जी कॉस थीटा। तो हमारा जो जी इफेक्टिव होगा वो म्यू जी कॉस थीटा और जी कॉस थीटा से मिलके बनेगा। क्या होगा G effective, mu g cos theta और जी कॉस थीटा से मिलके बनेगा। ठीक है, तो इसको बना लेते हैं। हमारा ये इधर लग रहा है म्यू जी कॉस थीटा और हमारा जो है इस तरफ लग रहा है जी कॉस थीटा। ठीक है बच्चों, तो ये है जी कॉस थीटा और ये है म्यू जी कॉस थीटा। ठीक है, तो इन दोनों का हमें रिजल्टेंट निकालना है। ठीक है, तो इन दोनों का रिजल्टेंट जो होगा यहाँ पे कहीं होगा। ठीक है, एक सेकंड, एक सेकंड, पहले मैं क्या काम करता हूँ, इसको लाइन बना लेता हूँ इसके पैरेलल। ठीक है, इधर बना ली मैंने लाइन, ठीक है, और एक इधर बना ली, बाद में मिटा देंगे। ठीक है, और ये हमारा जो है नेट रिजल्टेंट आ गया इधर। ठीक है, थोड़ा सा टेढ़ा बना लेते हैं। ओके, तो ये हमारा दिस इज और जी इफेक्टिव। ठीक है, अब इसका इंक्लाइन की परपेंडिकुलर सरफेस से एंगल निकाल लेता हूँ अभी। ठीक है, ये इंक्लाइन के पैरेलल है, ठीक है, और इसके परपेंडिकुलर जी इफेक्टिव का डायरेक्शन पानी का नहीं होता, उसके परपेंडिकुलर का होता है। ठीक है, इसके परपेंडिकुलर पानी होता है। तो मान लेता हूँ मैं एंगल फाई है बच्चों। ठीक है, तो यहाँ से क्या निकल के आएगा बच्चों, tan phi equals to mu, ये जी कॉस थीटा है, ये म्यू जी कॉस थीटा, तो tan phi equals to mu g cos theta upon g cos theta which is equals to mu. ठीक है बच्चों, तो हमें परपेंडिकुलर डायरेक्शन मिल गया पानी की सरफेस का। तो पानी की सरफेस जो होगी बच्चों कैसे दिखेगी, ध्यान दो, पानी की सरफेस जो होगी ऐसी कुछ दिखेगी, इसके परपेंडिकुलर दिखेगी, ऐसी कुछ दिखेगी, हाँ, such that, such that this angle is 90 degree, this angle is 90 degree and this is our water surface, this is our water surface. ठीक है, आगे बात समझ में। तो अब हमें वाटर सरफेस का इंक्लाइन से एंगल निकालना है। ठीक है, वाटर सरफेस का इंक्लाइन से एंगल निकालना है। ठीक है, तो इंक्लाइन के परपेंडिकुलर मैं एक लाइन खींचता हूँ, इंक्लाइन के परपेंडिकुलर लाइन खींची, जी इफेक्टिव का डायरेक्शन इससे फाई एंगल पे, जी इफेक्टिव का डायरेक्शन फाई एंगल पे। ठीक है, इस लाइन के परपेंडिकुलर अगर पानी होता तो इंक्लाइन से एंगल जीरो होता। ठीक है, इस लाइन के परपेंडिकुलर होता तो इंक्लाइन से जीरो होता। अरे यार ये तो कांड हो गया। हाँ, इस लाइन के परपेंड <laughs> हाँ तो अगर इधर जी इफेक्टिव इधर होता तो पानी इंक्लाइन से एंगल जीरो होता, पर जी इफेक्टिव अब इधर है, ये एंगल कितना है फाइव। जी इफेक्टिव का डायरेक्शन जो है कितना बदल गया बच्चों, फाइव बदल गया, जी इफेक्टिव फाइव घूम गया। अगर जी इफेक्टिव फाइव घूम गया तो हमारी सरफेस भी कितनी घूम गई, फाइव घूम गई, ठीक है। तो पहले एंगल जीरो था, अभी घूम गई फाइव, ठीक है। ये सरफेस इंक्लाइन की सरफेस है, ये पानी की surface, this is incline, this is line parallel to incline, this is water surface, तो उसके बीच का एंगल कितना होगा, फाइव ही होगा। आ रही बात समझ में? भाई पानी पहले ये इंक्लाइन इसी के पैरेलल था, ठीक है, और जी इफेक्टिव का डायरेक्शन इधर था, और जी इफेक्टिव फाइव घूम गया तो पानी भी क्या घूमेगा, फाइव घूम जाएगा, ठीक है। तो हमारा जो होगा आंसर इस आखिरी केस का, ठीक है, इस एंगल विथ इंक्लाइन क्या होगा, एंगल विथ इंक्लाइन जो होगा वो कितना होगा, फाइव होगा। फाइव कितना होगा, टेन इनवर्स म्यू, ठीक है। कितना होगा अच्छा एंगल, टेन इनवर्स म्यू होगा। ये सवाल मुझे बहुत पसंद है, ठीक है, क्योंकि सवाल इसलिए पसंद है, लोग, लोग इसमें उलझ जाते हैं इसलिए पसंद है। जिस चीज़ में लोग उलझ जाते हैं वो चीज़ मुझे स्पेशली पसंद आती है, ठीक है। तो ये हमने कर लिया था, ये हमने कर लिया था, टेन इनवर्स, अ, म्यू होगा अगर mu is less than tan theta, ठीक है। अगर mu is less than tan theta तो हमारा एंगल कितना होगा, टेन इनवर्स म्यू, ठीक है। तो आई होप ये बच्चों ये बस सवाल आपको बहुत बहुत समझ में आया होगा, बहुत अच्छा लगा होगा। मुझे सवाल बहुत ज़्यादा पसंद है, ठीक है। इस सवाल में क्या होता है, सबसे पहले हमें निकालना है कि अगर कोई चीज़ सरक रही है इंक्लाइन पे तो उसके अंदर वाटर सरफेस का इंक्लाइन से एंगल क्या होगा। अब हॉरिजॉन्टल से एंगल भी आप निकाल सकते हैं, वरना उसमें भी दिक्कत आती है। तो जब आ, हमारा रुकी हुई थी तो हॉरिजॉन्टल से एंगल जीरो था, ठीक है। जब पूरी चल रही है तो हॉरिजॉन्टल से एंगल थीटा है, ठीक है। और जब आ, आ, किसी दूसरे एक्सेलरेशन पे तो इंक्लाइन से फाइव है तो आप निकाल लेना pi by two minus five होगा, ठीक है। आ रही बात समझ, ये क्लियर है, कोई इशू तो नहीं इसमें। तो कैसे हमने निकाला, तो सबसे पहले हमने देखा पानी रुका हुआ है। जब पानी रुका होता है तो अर्थ की सरफेस के पैरेलल उसका एंगल होता है, सरफेस, उस पानी की सरफेस और अर्थ की सरफेस बच्चों क्या होती है, पैरेलल होती है, ठीक है। तो हमने पैरेलल निकाली तो इंक्लाइन से एंगल थीटा हो गया। So this is done, hmm, this is done, ठीक। उसके बाद जब वो एक्सेलरेटेड है तो हमने कहा जी इफेक्टिव के डायरेक्शन में होगा। जी इफेक्टिव कैसे निकालते हैं, अंदर बैठ जाते हैं, एक्सेलरेशन उल्टा देते हैं, ए और जी का रिजल्टेंट निकालते हैं। इसमें जो ए था हमारा जी साइन थीटा था, तो ए और जी का रिजल्टेंट जो बचता है बच्चों वो सिर्फ और सिर्फ जी कॉस थीटा बचता है। वो क्या होता है, सरफेस के बच्चों क्या होता है, सरफेस के परपेंडिकुलर आ जाता है। सरफेस के परपेंडिकुलर आता है मतलब पानी की सरफेस और इंक्लाइन की सरफेस पर बिल्कुल पैरेलल होगी। अगर जी साइन थीटा से आ रहा है तो पानी की और इंक्लाइन की सरफेस बिल्कुल पैरेलल होगी। उसमें पेंडुलम भी लटकाएंगे तो इंक्लाइन के परपेंडिकुलर होगा, जी इफेक्टिव के डायरेक्शन में होगा। तो अगर हम इंक्लाइन पे जी साइन थीटा से जा रहे हैं तो फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पजेज हमारा जो एक्सीलरेशन होता है वो नीचे की तरफ जी कॉस थीटा हो जाता है।
ठीक है बच्चों, अब ना एक्सेलरेशन हमारा जी साइन थीटा है ना जीरो है, इसके बीच में कहीं है, तो बीच में कहीं है तो उसमें क्या करेंगे, हमने कहा एक्सेलरेशन उल्टा देना है तो हमें एक्सेलरेशन उल्टा दे देते हैं। ठीक है, एक्सेलरेशन कितना होता है, g sine theta minus mu g cos theta होता है बच्चों। क्या होता है acceleration, g sine theta minus mu g cos theta होता है। तो g sine theta mu g cos theta इधर कर दिया, तो g sine theta g sine theta cut गया, हमारे पास दो कंपोनेंट बचे, एक along the incline g mu g cos theta और, और एक perpendicular to incline g cos theta. इन दोनों के बीच का एंगल अगर हम फाइव मान लें, ठीक है, रिजल्टेंट जो जी इफेक्टिव का इंक्लाइन के परपेंडिकुलर से एंगल कितना आएगा, tan phi equals to mu. ठीक है, तो हमारा जो है परपेंडिकुलर घूम गया तो पानी की सरफेस जो पैरेलल थी वो भी घूम जाएगी, कितना घूमेगी, फाइव एंगल ही घूमेगी। तो फाइव एंगल की जो वैल्यू आई वो कितनी आई बच्चों, फाइव एंगल की वैल्यू हमारी कितनी आई, टेन इनवर्स म्यू। तो तीनों केस हो गए, हमारा आंसर आ गया ए बी सी। ठीक है, so I hope you like this question and आपको समझ में आया कि ये सवाल हमने कैसे किया है और आप ये सवाल कर सकें, और अगर आपने किसी दूसरे तरीके से किया है तो please let me know in the comments. हम कमेंट्स में बताइए मुझे अगर इसको करने का और कोई ज़्यादा अच्छा तरीका है। इसी तरह से मैं भी Physics का स्टूडेंट हूँ, I consider myself a student of Physics. ठीक है, एक दूसरे को सिखाते रहें, आगे बढ़ते रहें, अच्छे से एडवांस में रैंक लाते रहें। ठीक है, यही हम चाहते हैं। तो बढ़ते हैं बच्चों अगले सवाल की ओर। तो अगला जो सवाल है बच्चों, again we have accelerated fluid. इस सवाल में भी हमारे पास जो फ्लूइड है वो क्या है, एक्सेलरेटेड है। ठीक है बच्चों, और ये जो फ्लूइड है वो जो एक्सेलरेटेड है, इसमें कुछ कुछ चीज़ें होगी जो आपको लगेगा कि कैसे हो रही, थोड़ी सी नो नॉन इंट्यूटिव होती है। ठीक है, पर एक दो एक दो सवाल अच्छे से प्रैक्टिस कर लो, एक दो सवाल, सिर्फ एक दो सवाल अच्छे से उनको उस पर टाइम स्पेंड कर दो ना, तो फिर वो कभी दिक्कत नहीं आती है। ठीक है बच्चों, तो स्टार्ट करते हैं सवाल। मैं स्क्रीन के बाहर जाता हूँ, आप पॉज कीजिए, जरूर सॉल्व कीजिए, होगा आराम से होगा सवाल, करते हैं बच्चों। ठीक है, ठीक है बच्चों, तो ये सवाल कीजिए आप, मैं जब तक एक मिनट पानी पी लेता हूँ। ठीक है, तो आई होप आपने सवाल अटेम्प्ट किया है। तो शुरू करते हैं, सवाल पढ़ते हैं। We have a solid sphere, एक सॉलिड स्फीयर हमें दिया है, ठीक है, उसका मास दिया है हमें थ्री के जी, we have a sphere of mass three K G, specific gravity दी है zero point eight, so it is a floating device, obvious ही बात है, जीरो पॉइंट एट है मतलब ये पानी में फ्लोट करेगा। Is held stationary relative to a tank filled with water, पानी में रखा है, किसी और लिक्विड में नहीं रखा है, as shown in the figure. ठीक है, फिगर समझ में आ गया। The tank accelerates vertically upward with acceleration four metre per second square.
ठीक है। तो टैंक का खुद का एक्सेलरेशन है, जी की वैल्यू हमें दस दी है, ठीक है, और हमें कुछ कुछ चीज़ें पूछी है, ठीक है। तो पहला ये the tension in the thread increases due to acceleration of the tank, ठीक है। तो टैंक एक्सिलरेट हो रहा है तो उसकी वजह से क्या टेंशन बढ़ेगी, कम होगी या वही रहेगी, ठीक है। क्वेश्चन पूछा, क्वेश्चन बहुत सिंपल है, आंसर भी बहुत सिंपल है, ऑब्वियसली टेंशन बढ़ेगी, ठीक है। क्यों बढ़ेगी सोचिए जरा, अगर आपको नहीं आता है मैं अभी के अभी उसको समझा देता हूँ, बहुत ही आसान सी चीज़ है। टेंशन जो है हमारी बढ़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये पानी है, ठीक है। यहाँ पे थोड़ी देर के लिए मान लीजिए जो आ, हमने डिवाइस रखा है वो डिवाइस जो है आ, उसको बजाय पानी ही है, ठीक है। तो बेसिकली इस पे ऊपर फोर्स कितना लगता है, डिवाइस पे कितना फोर्स लगता है, म्यू इंटू सॉरी म्यू पिछले साल से म्यू पे, rho into V into G, rho किसका, रो वाटर का, बायंसी फोर्स उतना लगता है, ठीक है। आ, अभी रुका हुआ है, एक्सेलरेशन नहीं है, ठीक है। तो अगर ये ऊपर नहीं जा रहा है, ठीक है, इस पे नीचे क्या लग रहा है, इसका खुद का rho into V into G, और नीचे क्या लग रहा है, टेंशन, ठीक है। तो टेंशन हमारी कितनी होगी बच्चों, टेंशन हमारी हो गई rho water minus rho into V G, ठीक है। तो कितनी होगी, delta rho into V into G, ठीक है। अब ये एक्सेलरेट कर दिया टैंक हमने, हमने क्या कर दिया बच्चों, ये टैंक एक्सेलरेट कर दिया। तो अब टेंशन का क्या होगा, अगर ये लिक्विड एक्सेलरेटेड है, ठीक है, तो इसमें जो बायंसी फोर्स लगेगा वो रो वी जी नहीं लगेगा, उसके बजाय क्या लगेगा, क्या लगेगा, rho V into G effective, ठीक है। बायंसी फोर्स जो है उसमें जी के बजाय जी इफेक्टिव आ जाता है। अब क्यों आ जाता है, सिंपल सी बात है, देखो बच्चों, ये पानी है, ठीक है, ना रस्सी है ना ऑब्जेक्ट है ना कुछ है, ये पानी है। इसमें जो है, इस पानी में आप, ये क्या है, हमारा पानी है, और ये एक्सेलरेटेड ऊपर, ठीक है। अब इसमें आप एक वाटर की आर्बिट्री बॉडी कंसिडर करो, ये बॉडी भी एक्सेलरेटेड है, ठीक है। अब इस पे नीचे फोर्स लग रहा है रो वाटर वी जी, ठीक है, ऊपर फोर्स लग रहा है एफ बी, ठीक है। तो F B minus rho water V G is equals to rho water V into A. ये जो है पूरे का पूरा कंटेनर एक्सेलरेटेड है, तो पानी भी एक्सेलरेटेड है, तो उसमें नेट फोर्स तो ऊपर लगेगा ही, ऑब्वियस सी बात है। तो हमारा बायंसी फोर्स कितना आ जाता है, rho water V into G plus A, which is nothing but G effective. तो ये जी इफेक्टिव वाला कंसेप्ट था, एक्सेलरेटेड लिक्विड में आपके बहुत काम का कंसेप्ट है, ठीक है। तो हमारा जो है बेसिकली यहाँ पे, अच्छा ये मेरे को मिटाया क्यों, आपके काम आ ही जाएगा, मैं वापस लिख लेता हूँ, रो वाटर वी जी, तो F B is equals to rho water V G into G plus A, and this whole thing is G इफेक्टिव। ठीक है बच्चों, आ रही बात समझ में? ये चीज़ क्या है हमारी, जी इफेक्टिव। ठीक है, तो यहाँ पे जो टेंशन होती है तो कुछ नहीं करना है हमें, जी की जगह जी इफेक्टिव लगा देना है। ठीक है, हमें यहाँ पे क्या करना है, हमारा बायंसी फोर्स क्या हो गया, जी इफेक्टिव आ गया। ठीक है, तो यहाँ पे हमें क्या करना है, जी की जगह जी इफेक्टिव लगा देना। अब आप कहोगे कि भाई ग्रेविटी तो चेंज हो नहीं रही, आ रही बात समझ में? आप यही तो कहोगे कि भाई ग्रेविटी तो चेंज हो नहीं रही है, नहीं हो रही है ना ग्रेविटी चेंज, पर जब आप उसको करोगे, सब्ट्रैक्ट करोगे, तो यही निकल के आएगा। मैं बताता हूँ कैसे। ठीक है, ये हमारी बॉडी है, ठीक है, ये हमारी बॉडी है और इस पे ऊपर फोर्स लग रहा है, कितना फोर्स लग रहा है, rho water into V into G effective. ये तो अभी मैंने प्रूव कर दिया। ठीक है, इस पे नीचे फोर्स लग रहा है रो वी जी, ठीक है, यही लग रहा है। ग्रेविटी थोड़ी, ग्रेविटी में तो जी इफेक्टिव लगेगा नहीं भाई, तुम एक्सेलरेटेड उससे अर्थ को क्या फर्क पड़ रहा है। और नीचे फोर्स लग रहा है रस्सी में टेंशन टी। ठीक है, ये इस पे सारे फोर्सेस लग रहे हैं। ठीक है, ग्राउंड फ्रेम में इस पे सारे फोर्सेस लग रहे हैं, बॉडी जो है ऊपर की ओर एक्सेलरेटेड है। ठीक है, तो जब आप इसकी इक्वेशन लिखोगे रो वाटर, चूंकि आपने मेरा भरोसा नहीं किया बच्चों, ठीक है, minus T minus rho V G equals to rho V into A. ठीक है, तो जब आप इसकी इक्वेशन लिखोगे, इसको, इसको सॉल्व करोगे, तो ऑब्वियसली आपके पास वही आएगा जो आप मेरे पे भरोसा करके रखते हैं। टेंशन हमेशा क्या होगी, difference in density into V into G effective. ठीक है, जी की जगह जी इफेक्टिव हो जाएगा। अगर मान लो ऐसा सवाल होता, ये हमारे पास आयरन बॉल है, ठीक है, इस तरह से रह गई, रस्सी में टेंशन पूछिए, अगेन रस्सी में टेंशन बच्चों क्या होती है, जी होती है। और अगर ये ऊपर एक्सेलरेटेड होता तो क्या हो जाती, क्या हो जाती बच्चों, जी इफेक्टिव हो जाती है। ठीक है, हाँ बात समझ में, यहाँ पे रस्सी में टेंशन जी इफेक्टिव हो जाती, बढ़ जाती, ऑब्वियसली इस केस में भी बढ़ जाती। ठीक है, अब मान लो, ठीक है, तो ये हमारा ये tension in the thread increase due to acceleration of the tank, बिल्कुल सही बात है, अगर टैंक ऊपर एक्सेलरेटेड है तो टेंशन बढ़ेगी क्योंकि जी इफेक्टिव बढ़ जाएगा, टैंक नीचे एक्सेलरेटेड होता तो टेंशन कम होती, जी इफेक्टिव हमारा कम हो जाता है। ठीक है, इफ द थ्रेड स्नैप्स, थ्रेड जो है अब स्नैप कर गया। Then acceleration of the sphere with respect to tank पूछा हमें, ठीक है, आ रही बात समझ में? थ्रेड जो है स्नैप कर गया, एक्सेलरेशन हमें पूछा है with respect to the tank, ठीक है। दो मिनट के लिए आप भूल जाओ, दो मिनट के लिए अगेन आप भूल जाओ कि हमारे पास जो है वो बॉडी एक्सेलरेटेड है, ठीक है, भूल जाओ बॉडी क्या है, हम भूल गए कि हमारी जो बॉडी है वो बच्चों क्या है, एक्सेलरेटेड है, ठीक है। अब हमने ये थ्रेड काट दिया, ठीक है, तो बॉडी का ऊपर एक्सेलरेशन होता है, ऊपर नेट फोर्स कितना लगता है बच्चों बॉडी पे, बच्चों पे नेट फोर्स कितना लगता है, जितना टेंशन प्रोवाइड कर रही थी उतना ही तो लगता है। तो टेंशन पे कितना प्रोवाइड करती थी, डेल्टा रो वी जी, इतना ही प्रोवाइड कर रही थी, डिवाइडेड बाय बॉडी का मास रो वी, ठीक है। तो हमारा जो एक्सेलरेशन होता वो हमारा एक्सेलरेशन कितना होता, delta rho by rho into g, ये हमारा एक्सेलरेशन होता, ठीक है, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। अब क्या एक्सेलरेशन होगा, अब क्या बॉडी का एक्सेलरेशन होगा, अब तो टैंक एक्सेलरेटेड है, टैंक एक्सेलरेटेड है ना अब तो, अगर टैंक एक्सेलरेटेड है तो अब क्या एक्सेलरेशन होगा, अगर टैंक एक्सेलरेटेड है तो क्या बदल जाएगा, बॉयंसी फोर्स बदल जाएगा, ठीक है। क्या कम हो जाएगा, टेंशन हट जाएगी, भैया टेंशन हट जाएगी ना, ठीक है। तो अगर टैंक एक्सेलरेटेड है तो हमारा उसका जो उस पर जो उसका एक्सेलरेशन होगा वो क्या होगा, delta rho by rho into g की जगह क्या आ जाएगा बच्चों, जी इफेक्टिव आ जाएगा। आ रही बात समझो, जी की जगह क्या आ जाएगा, जी इफेक्टिव आ जाएगा, ठीक है। तो हमारा जो नया एक्सेलरेशन होगा वो कितना हो जाएगा, अगर हमारा टैंक एक्सेलरेटेड है तो वो कितना हो जाएगा, जी इफेक्टिव हो जाएगा। तो हमारा एक्सेलरेशन की वैल्यू अगर हम निकालना चाहें तो हमारा ए डैश जो होगा वो कितना होगा, delta rho by rho into g effective, ठीक है। अब डेल्टा रो कितना है, डेल्टा रो बाय रो कितना है, एक की डेंसिटी एक है, एक की जीरो पॉइंट एट है, तो zero point two by density of the body into g effective, दस और चार चौदह, टेन प्लस फोर, तो ये कितना हो गया, three point five metre per second square, ठीक है। तो जो हमारा एक्सेलरेशन वाला फॉर्मूला था उसमें हम सीधा सीधा जी की जगह क्या निकाल सकते हैं, जी इफेक्टिव। अब आप कहोगे नहीं सर, आप, आप पे हमें भरोसा थोड़ा सा कम है, आप इसको प्रूव करके बताओ कि जी इतना ही होगा, ठीक है। तो बच्चों प्रूव कर लेते हैं, हैं? तुम कह रहे हो तो प्रूव कर लेते हैं, तुम्हारे लिए इतना तो हम प्रूव कर ही सकते हैं, ठीक है। तो ये आयरन बॉल थी, इसमें भी यही होता, इसमें भी एक्सेलरेशन ही आता है, पर अब तुम कह रहे हो तो हम ये इसको प्रूव कर लेते हैं, ठीक है। तो ये एक्सेलरेटेड है ऊपर, ठीक है, ये हमारी बॉडी है, इस पे ऊपर फोर्स लग रहा है rho water into rho water into V into g effective, g effective, ठीक है, नीचे फोर्स लग रहा है रो वी जी, सिर्फ दो ही फोर्स लग रहा है। तो इसका एक्सेलरेशन जो होगा, इसका एक्सेलरेशन जो होगा वो कितना होगा हमारे पास, वो होगा rho water V G effective को लिख लेता हूँ जी, ठीक है, plus rho water into V into A minus rho V G, ठीक है। तो यहाँ से आप कहोगे कि इसका एक्सेलरेशन जो आया हुआ है delta rho V G plus rho W into V into A, into इसको यहाँ पे रो इंटू वी कर लेंगे, ठीक है। तो वी तो चला गया सब जगह, ये जो है हमारा M A equals to net force यही होता है, ठीक है। कुछ गलत तो करा नहीं है ना बच्चों, अरे कुछ गलत थोड़ी करें हम, ठीक है। तो यहाँ से हमारा एक्सेलरेशन जो है वो आ रहा है कि rho water into G plus A divide by rho minus G, है ना, माइनस जी बाय, हाँ यही आ रहा है, ठीक है। अब आप कहोगे कि ये एक्सेलरेशन वो एक्सेलरेशन तो अलग अलग दिख रहा है, है ना भाई, ये एक्सेलरेशन और वो एक्सेलरेशन तो अलग अलग दिख रहा है। तो हमसे पूछा क्या है बच्चों, जी इफेक्टिव कहाँ यूज़ कर रहे हैं, हमें पूछा क्या है, हमें कंटेनर की फ्रेम में एक्सेलरेशन पूछा है। कंटेनर का खुद का एक्सेलरेशन क्या है, ए है। कंटेनर का खुद का एक्सेलरेशन बच्चों कितना है, ए है, ठीक है। तो ए रिलेटिव जब आप निकालोगे कंटेनर के, ठीक है, कंटेनर का एक्सेलरेशन जो है ऊपर की तरफ ए है, तो उसको हम माइनस करेंगे तो अगेन हमारे पास रहेगा rho W by rho into G plus A minus G minus A, ठीक है। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे बच्चों तो आपको यही मिलेगा, ठीक है, आपको यही मिलेगा। कान कैसे भी पकड़ो आंसर वही आएगा, ठीक है। बट इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट ये है, ये तो मैंने आपको करके बताया क्योंकि आपको भरोसा नहीं हो रहा था, ठीक है। बट एक्चुअली हमें ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सीधी सी बात है, इस क्वेश्चन को अगर हमें फटाफट से सॉल्व करना है तो ये जो है अगर हमें दो लाइन में सॉल्व करना है तो मैं आपको वापस से इसको करके बताता हूँ कि सवाल में क्या था। एक कंटेनर है, वो ऊपर की तरफ एक्सीलरेटेड है, ठीक है। तो हमें पूछा है एक्सेलरेशन की वजह से रस्सी में टेंशन जो होगी वो कम होगी, बढ़ेगी या वही रहेगी, ठीक है। तो हमने क्या कहा, हमको ऊपर के एक्सेलरेशन से मतलब ही नहीं है, हमें ऊपर के एक्सेलरेशन से मतलब ही नहीं है। टेंशन जो होती है हम ऐसे ही निकाल लेंगे, जो टेंशन हम निकालेंगे ऊपर का एक्सेलरेशन को भूल के तो आएगी delta rho into V into G, ठीक है। अब टेंशन की वजह से, अब जो टेंशन में एक्सेलरेशन की वजह से जो चेंज आएगा, हाँ अब वापस उसको याद कर रहे हैं तो कुछ नहीं आएगा, यहाँ पे जी की जगह जी इफेक्टिव हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारी टेंशन आ गई, हमने एक्सेलरेशन की बिल्कुल मेहनत नहीं करी, बिल्कुल चिंता नहीं करी, ठीक है। मैंने आपको पूरा प्रूव करके बताया, बट इट डजेंट मैटर, अगर आप नहीं करते जी की जगह आप सीधा सीधा बच्चों क्या लिख सकते थे, जी इफेक्टिव लिख सकते थे। आ रही बात समझ, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, इसीलिए बार बार बता रहा हूँ। जी की जगह आप क्या लिख सकते हो, सीधे के सीधे जी इफेक्टिव लिख सकते हो, ठीक है। तो जी इफेक्टिव ऊपर एक्सीलरेशन से जी इफेक्टिव बढ़ रहा है तो टेंशन बढ़ेगी, अगर जी इफेक्टिव बढ़ रहा है तो टेंशन बढ़ेगी। दूसरी चीज हमें रिलेटिव एक्सेलरेशन पूछा था, ठीक है। रिलेटिव एक्सेलरेशन हमें पूछा था जब हमने थ्रेड काट दिया, ठीक है। अगर हमने थ्रेड काट दिया तो उस समय एक्सेलरेशन अगेन हम जो है उसको भूल जाते हैं कि ऊपर की तरफ एक्सेलरेटेड है, ठीक है। हम बिल्कुल भूल जाते हैं कि ये ऊपर की तरफ क्या है बच्चों, एक्सेलरेटेड है। अगर ये ऊपर की तरफ एक्सेलरेटेड है, इसको हम भूल जाएं तो हमारे पास क्या होगा, इसका जो एक्सेलरेशन आएगा वो एक्सेलरेशन हमारे पास कितना आएगा, डेल्टा रो क्या आएगा, delta rho by rho into G आएगा, ठीक है। और अगर, अगर हमें एक्सिलरेटेड है तो कितना एक्सेलरेशन आएगा, एक्सेलरेटेड है तो अगेन हमारा एक्सेलरेशन कितना आ जाएगा, यहाँ पे सिर्फ जी इफेक्टिव आ जाएगा। तो डेल्टा रो हमारा 0.2 था, डिवाइड बाई 0.8 किया इंटू जी इफेक्टिव किया तो हमारा आंसर आ गया, ठीक है। तो जैसा कि ये सवाल जितना कॉम्प्लिकेटेड दिखता है और जो हमने इसको 50 स्टेप में सॉल्व किया है, ठीक है, हमने जो इसमें ये निकाला है बायंसी फोर्स जो है इसमें जी इफेक्टिव निकाला है और भी बहुत सारी चीज़ें करी है, ये सब करने की ज़रूरत नहीं थी अगर आपका जी इफेक्टिव का कंसेप्ट सॉलिड है। क्या करना है बच्चों, कुछ नहीं करना है, जो आपका रेगुलर आंसर है उसमें जी की जगह क्या करना है, जी इफेक्टिव लगाना है, एंड यू आर डन, आपका सवाल सॉल्व हो जाएगा। अब वो नीचे से ऊपर लटकाओ या ऊपर से नीचे लटकाओ या साइडवेज लटकाओ, इट डज नॉट मैटर, ठीक है। सीधे सीधे आप जो है इस चीज़ का आंसर निकाल सकते हैं, बहुत आसानी से निकाल सकते हैं, दो लाइन में आंसर निकाल सकते हैं, ठीक है। तो आई होप ये कंसेप्ट आपको समझ में आया होगा एक्सेलरेटेड लिक्विड का, और इसके जो हमने सवाल किए आपको समझ में आएंगे, ठीक है बच्चों। तो बढ़ते हैं आगे, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे 1 लाख के लिए रहा ये। ये बहुत ही बढ़िया सवाल है बच्चों, इसमें थोड़ा सा दिमाग लगेगा, ये जेई वालों ने पूछा हुआ सवाल है आई थिंक, और तो इसको मैं स्क्रीन के बाहर चले जाता हूँ, आप वीडियो पॉज करके ज़रूर सॉल्व कीजिए।
ठीक है बच्चों, तो आई होप ये सवाल आपने ट्राई किया होगा। ये jee advanced का सवाल है, बहुत बढ़िया सवाल है, बहुत लोग इसमें कंफ्यूज हुए थे। आ, बहुत ही आ, मुझे पर्सनली ये पसंद है सवाल, ठीक है। आई होप आपको भी पसंद आएगा ये सवाल। इसको करते हैं बच्चों, हाँ ठीक है, इतना मुश्किल भी नहीं है बट कंफ्यूजिंग है थोड़ा सा। तो स्टार्ट करते हैं। थिन यूनिफॉर्म सिलेंड्रिकल शेल, ठीक है, थिन यूनिफॉर्म सिलेंड्रिकल शेल है, क्लोज्ड एट बोथ एंड्स, दोनों तरफ से बंद है, is party partially filled, partially filled with water, पानी से भरा है। It is floating vertically in water in half submerged state, ठीक है, आधा डूबा हुआ है और आधा बाहर है, ठीक है। If rho C is the relative density of the material of the shell with respect to water, तो ये रिलेटिव डेंसिटी है, then correct statement is that, correct statement हमसे पूछा है बच्चों, ठीक है बच्चों। तो मोर देन हाफ क्या है, that the shell is, shell is more than half filled, आधे से ज़्यादा भरा है पानी से, if rho C is less than 0.5, क्या ऐसा है? More than half filled if rho C is more than 1, ठीक है, half filled if rho C is more than 0.5 and less than half filled if rho C is less than 0.5। तो रिलेटिव डेंसिटी 0.5 से कम या ज़्यादा है, उसके बेसिस पे हमें इसको निकालना है, ठीक है। तो ये जो सवाल है इसका मैं आपको फिगर बना लेता हूँ, ठीक है। तो ये सवाल कैसे करेंगे, आधा डूबा हुआ है, ठीक है, तो ये पानी की सरफेस बना ली मैंने, ये हमने पानी की सरफेस बना ली। अगेन कलर बदल देता हूँ आपके लिए, ये पानी की सरफेस बना ली, ठीक है। क्या हो रहा है, this is the surface of the water, ठीक है, वेरी गुड। अब इसमें हमने कंटेनर बनाया, ठीक है, सिलेंड्रिकल कंटेनर है, क्यूबिकल बना लिया, it doesn't really matter shape और साइज, आधा भरा है कि नहीं, ठीक है। तो ये कंटेनर है इतना पानी में। अब पानी की सरफेस जो अंदर है, तो पानी की सरफेस जो है अंदर है वो कम है या ज़्यादा हमें बतानी है, ठीक है। तो इसको पानी के अंदर वाली सरफेस में मिटा देता हूँ। अच्छा मिट नहीं रही है यहाँ पे, ठीक है, मैं काम करता हूँ यहाँ पे ब्लैक लाइन खींच देता हूँ, ठीक है। ये क्या हो रहा है, थोड़ी बड़ी खींच देता, कोई बात नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने पानी की सरफेस जो है उसको मिटा दिया, ठीक है। एक और लाइन खींच देता हूँ हल्की सी, हाँ ठीक है, आ गई, अब तो मिट गई, ठीक है। तो अब हमें ये नहीं पता कि ये आधे भरा है आधे से ज़्यादा भरा है, ठीक है। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले इसका जो रो है वो मैं 0.5 मान लेता हूँ, क्योंकि ज़्यादातर ऑप्शन में तो यही मैटर करता है, ठीक है। इसका रो अगर मैंने 0.5 मान लिया, ठीक है। अब मैं एक काम करता हूँ, एक और काम करता हूँ, काम करते जाते हैं हम, ठीक है। यहाँ पे मैं एक इनफाइनाइटली स्मॉल, इनफाइनाइटली स्मॉल छेद कर देता हूँ, अभी पानी से भरा नहीं था, ठीक है। और यहाँ भी छेद कर देता हूँ ताकि हवा निकल सके, ठीक है। वो जो छेद है बहुत छोटा है, ठीक है। ये जो छेद है ये हमारा बहुत छोटा है, ठीक है। तो जैसे ही मैं यहाँ पर छेद करता हूँ बच्चों, तो क्या होता है, काम की चीज़ जो है वो क्या होती है कि यहाँ पे पानी का जो लेवल है, पानी का लेवल जो है एग्जैक्टली बराबर आ जाएगा, ठीक है। इट डजेंट मैटर, ठीक है, कंटेनर की खुद की डेंसिटी क्या है। अगर छेद है, ठीक है, तो यहाँ पानी का लेवल इस जगह बाहर और अंदर क्या होगा, एग्जैक्टली सेम होगा, ठीक है। ये बात समझ में आ गई। अब कंटेनर कितना डूबा हुआ होगा पानी में, वाटर का लेवल तो मैंने सेम कर दिया, अब कंटेनर कितना डूबा होगा, अगर रो इक्वल्स टू 0.5 है, ठीक है, रो इक्वल्स टू 0.5, मान लो कंटेनर का वजन जो है 3 किलो है, ठीक है, कंटेनर का वजन 3 किलो है, 3 किलो पानी का वजन कितना होता है बच्चों, 3 लीटर होता है। तो 3 किलो कंटेनर का वजन कितना होगा, 3 किलो कंटेनर का, सॉरी, 3 किलो पानी का वॉल्यूम कितना होता है, 3 लीटर होता है। 3 किलो पानी का वॉल्यूम 3 लीटर होता है। अब इसकी डेंसिटी हाफ है, इसका वॉल्यूम कितना होगा, 6 लीटर होगा। हरी बात समझ में, 3 किलो पानी का वॉल्यूम 3 लीटर होता है, 3 किलो कंटेनर का वॉल्यूम 6 लीटर होगा, ठीक है। पानी कितना डिस्प्लेस करेगा ये, 3 किलो का कंटेनर 3 लीटर पानी डिस्प्लेस करेगा। कुल वॉल्यूम 6 लीटर है, 3 लीटर डिस्प्लेस किया मतलब 3 लीटर सबमर्ज्ड है। टोटल वॉल्यूम कंटेनर का 6 लीटर है, 3 लीटर अंदर है, 3 लीटर बाहर है। कंटेनर जो होगा क्या होगा, एग्जैक्टली आधा अंदर होगा और एग्जैक्टली आधा बाहर होगा। ये बात आ रही समझ में भाई? कितना, अगर आपकी डेंसिटी 0.8 है तो कितना परसेंट सबमर्ज हो गए, 0.8 हो गए, ठीक है। आपकी डेंसिटी 0.9 है तो 90% सबमर्ज हो गए, जैसे आइस वगैरह होती है, ठीक है। आपकी डेंसिटी, अ, 0.3 है रिलेटिव डेंसिटी तो 30% सबमर्ज हो। इसकी डेंसिटी अगर 0.5 है तो कितना सबमर्ज होगा, एग्जैक्टली आधा सबमर्ज होगा, ठीक है। वो सवाल में क्या दिया है बच्चों, सवाल में क्या दिया हमें, सवाल में हमें दिया है that the container is half submerged, ठीक है, it is floating half submerged, ठीक है। अगर ये हाफ सबमर्ज्ड है डेंसिटी 0.5 है, पानी का लेवल बराबर है, तो ये हाफ सबमर्ज्ड है। आ रही बात समझ में? मैंने इसको अदर वे अप्रोच किया। क्या कर रहा हूँ मैं बेसिकली, मैंने कहा कि अगर इसकी डेंसिटी 0.5 है तो सबसे पहले तो मैंने छेद कर दिया, छेद कर दिया तो अंदर और बाहर क्या होता है भाई, जो कारीगर होते हैं, ठेकेदार होते हैं, दी-, दीवार क्या एक लेवल करते हैं, कैसे करते हैं, पानी की नली से ही तो करते हैं। ऑब्वियसली पानी का लेवल तो सेम ही होगा, ठीक है। तो पानी का लेवल अंदर और बाहर सेम है, ठीक है, और डेंसिटी 0.5 है, तो ये हाफ सबमर्ज है। तो इसका मतलब अगर ये हाफ सबमर्ज है और डेंसिटी 0.5 है तो अंदर वाटर इज हाफ फील्ड, ठीक है भाई। अगर ए से बी निकाला तो बी से ए ही निकाल सकते हैं ना, ठीक है। अगर डेंसिटी 0.5 है और अंदर वाटर का लेवल सेम है तो हाफ सबमर्ज्ड है। मैंने क्या कह रहा हूँ कि rho equals to 0.5 and, uh, and water level is equal, water level equal, then half submerged, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, अगर हाफ सबमर्ज्ड है और डेंसिटी 0.5 है तो वाटर लेवल इक्वल होगा, तो हाफ फील्ड होगा, ठीक है भाई। इससे ये आया तो जब एक कंडीशन से दूसरी कंडीशन निकल के आई तो दूसरी से पहली निकल के आएगी ना, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। तो इसका मतलब, इसका मतलब हम ये बोल सकते हैं कि रो इक्वल्स टू 0.5 और हाफ सबमर्ज हमें दिया ही है, if rho equals to 0.5 then half filled, half filled मतलब पानी का लेवल और इसका लेवल एग्जैक्टली बराबर, ठीक है। अगर रो 0.5 से लेस है, अगर रो 0.5 से लेस है तो हाफ सबमर्ज करने के लिए क्या करना होगा भाई, 0.5 से अगर लेस है रो, इसको पानी को बंद कर दिए, इसकी डेंसिटी कम कर दिए किसी तरह से, तो क्या होगा, ये ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा, ठीक है। पर हमें हाफ सबमर्ज दिया है तो इसका मतलब क्या होगा, हमें पानी ज़्यादा डालना पड़ेगा। If rho is 0.5, rho less than 0.5, इसका मतलब क्या हुआ, हमारा कंटेनर हल्का है, ठीक है, हमारा कंटेनर क्या है, हल्का है, पर अभी भी हाफ सबमर्ज है। 0.5 में तो खुद से हाफ सबमर्ज था, ठीक है। रो लेस देन 0.5 में हाफ सबमर्ज है, इसका मतलब क्या है, किसी को तो भारी होना पड़ेगा, तो basically more than half filled, More than half filled मतलब थर्माकोल का है, प्लास्टिक के बजाय थर्माकोल का है, तो उतना ही पानी में रहने के लिए पानी अंदर ज़्यादा भरना पड़ेगा, मोर देन हाफ फील्ड। ठीक है, तो पूरा जो सवाल है बच्चों, ये पजल सवाल है, लॉजिक का सवाल है, ठीक है, और इसमें बहुत दिक्कत आती है। और rho greater than zero point five, material भारी है, आयरन है या कुछ भी, आयरन तो नहीं है इस पर 0.5 से ज़्यादा ऑलमोस्ट इक्वल टू, तो क्या होगा ये लेस देन हाफ फील्ड, क्योंकि कंटेनर का खुद का वजन बढ़ गया, कंटेनर का क्या हुआ, खुद का वजन बढ़ गया, तो कंटेनर नीचे आएगा, नीचे आना चाहेगा, पर हम नीचे आने नहीं दे रहे, क्या होगा, पानी हमें निकालना पड़ेगा, तो लेस देन हाफ फील्ड। ठीक है बच्चों, आ रही बात समझ में? ये हमारा जो है कुछ इंपॉर्टेंट इसमें कंसेप्ट है। अगर एग्जैक्टली पॉइंट फाइव है तो एग्जैक्टली आधा भरने के लिए क्या करना होगा, उसको बिल्कुल वाटर का सरफेस, उसका सरफेस सेम रहेगा, एग्जैक्टली हाफ फील्ड रहेगा, एग्जैक्टली हाफ सबमर्ज रहेगा। अगर रो लेस देन 0.5 है तो खुद हल्का है तो खुद ऊपर जाना चाह रहा है, तो हमें उसको नीचे डालने के लिए क्या करना होगा, थोड़ा सा एक्स्ट्रा पानी देना पड़ेगा, और वो खुद भारी है तो पानी हमें निकालना पड़ेगा। तो I believe that solves the complete question, हमारा पूरी तरह से सवाल सॉल्व हो जाता है। ठीक है, मोर देन हाफ फील्ड, अगर वो खुद हल्का है तो अंदर पानी ज़्यादा होगा, मोर देन हाफ फील्ड खुद भारी है, एक वाला तो होगा नहीं, half filled if rho c is 0.5, उसी केस में हाफ फील्ड होगा। ठीक है, तो ये गलत है, ये गलत है, और less than half filled if rho c is more than zero point, अगर उसकी डेंसिटी ज़्यादा है, खुद ज़्यादा नीचे ड्रैग कर रहा है, तो पानी हमें कम भरना पड़ेगा। So this option is also wrong. ठीक है, सो आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। तो इसको थोड़ा सा आपको इस सवाल को सॉल्व करने के लिए, jee advanced के सवाल सॉल्व करने के लिए थोड़ी सी लेटरल थिंकिंग लगती है। लेटरल थिंकिंग क्या लगती है बच्चों, इसमें बेसिकली क्या करना होता है कि यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया कि half filled less than half filled उसको छोड़ो, ठीक है, उल्टा चलो, छेद कर दो। सबसे पहले क्या कर दो बच्चों, यहाँ पे, यहाँ पे एक छेदा कर दो। जैसे आप ये छेदा करोगे यहाँ पे बच्चों, तो क्या होगा, आपको ये समझ में आएगा वाटर का लेवल तो बराबर हो गया, वाटर का लेवल तो बराबर हो गया। ठीक है, अभी अंदर कितना आएगा, एग्जैक्टली हाफ आएगा अगर रो इक्वल्स टू 0.5 है। ठीक है, इसका मतलब आधा भरेगा जब रो बराबर 0.5 है। ठीक है, तो ये आधा सबमर्ज रहेगा। अब रो 0.5 से कम है, अभी भी आधा सबमर्ज है, तो इसका मतलब अंदर पानी थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा, तो मोर देन हाफ फील्ड। अगर rho zero greater than 0.5 है तो पानी थोड़ा सा निकालना पड़ेगा। And this solves the whole question जो कि सबको कंफ्यूज करता है। तो आई होप ये जो पानी के डूबने और निकलने के और ये जो है लेवल के सवाल और पानी का लेवल ऊपर जाएगा नीचे जाएगा कंटेनर के अंदर, और ये सब चीज़ें जिसके हमने अलग-अलग तरह के सवाल किए, ये आपको अच्छे से समझ में आए होंगे, आपने अच्छे से करे होंगे। ठीक है, आपको एंजॉय किया होगा। ठीक है, तो आ, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। ये सवाल जो है हम हवा, भाई फ्लूइड जो है सिर्फ वो तो होता नहीं है, हवा भी तो एक फ्लूइड है। तो आई होप ये जो सवाल है you enjoy this question. Pause करके आप इसको सॉल्व करने की कोशिश करें। बायंसी फोर्स का सवाल है, बहुत ही स्टैंडर्ड सवाल है और आपको मज़ा आए सवाल करने में, मुझे भी ये सवाल करने में मज़ा आए, तो करते हैं मिलके, ट्राई कीजिए, ठीक है। मैं स्क्रीन के बाहर जाता हूँ। ओके बच्चों, तो ये सवाल करते हैं, देखते हैं होगा कि नहीं होगा, ठीक है, चालू करते हैं। तो क्या है सवाल, पढ़ लेते हैं सबसे पहले। आ, जय हनुमान। मुझे देख के थोड़ा थोड़ा सा है ना, इसे थोड़ा थोड़ा क्या हो रहा है, धकधकी हो रहा है कि हाँ बच्चों के सामने होगा कि नहीं होगा, आ, क्योंकि भगवान जाने इक्वेशन सही से लिखे करेंगे यार, इतने सारे सवाल हम लोगों ने साथ मिल के करे हैं तो ये भी हो ही जाएगा, ठीक है, थोड़ा आगे पीछे करेंगे हो जाएगा, ठीक है, होता है, एडवांस का सवाल है, होगा क्यों नहीं होगा, हमसे नहीं होगा तो कौन करेगा, हाँ इसीलिए तो आए हैं यहाँ पे। तो a helium balloon, helium balloon बच्चों मैंने उस दिन बलून लाया था आपके लिए सेकंड लेक्चर में, वो इसी सवाल के लाया था। अब वो आ, बलून तो गया हीलियम वाला, और मैंने बताया था ना वो हाइड्रोजन होता है, हीलियम बोल के भेजते हैं, होता है हाइड्रोजन, आग से दूर रखें उसको, कभी भी बर्थडे पार्टी में आग से जो है हवा वाले बलून दूर रखें, नहीं तो सबके बाल जल जाएंगे, ठीक है, मेरे तो जल गए, आपके भी जल जाएंगे, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। Helium balloon has rubber envelope, ठीक है, हीलियम बलून का जो है एनवलप बड़ा बलून है भाई, उसका द्रव्यमान है 2.6 kg, it has a mass of 2.6 kg weight. हो जाती है, लेखक से गलती हो जाती है, जैसे हम भी हमारा बोलते हैं हमारा वेट जो है 68 है, मेरा नहीं है 68, ठीक है, असली नहीं बताऊंगा बट 68 नहीं है। तो हम भी बोलते हैं कि हमारा वेट 68 है, जबकि वो मास होता है, वेट हमारा कितना होता है 680 न्यूटन होता है अगर जी को 10 ले तो, ठीक है। तो लेखक ने बोला इग्नोर, ठीक है, यूनिट पर ध्यान दो। कई बार मास की जगह वो वेट, वेट लिख दे तो क्या करेंगे हम, यूनिट पे ध्यान देंगे, ठीक है। अगर वो बोलता है 2.6 न्यूटन तो उसका वेट हो जाता है 260 ग्राम या 0.26 केजी। आ रही बात समझ में? यहाँ पे उसने क्या कहा है 2.6 केजी, ठीक है। आपको बिल्कुल बढ़िया शानदार पेपर नहीं मिलता एनटीए आपको कभी भी ऐसा नहीं है कि पेपर एररलेस देता है, ठीक है। वो कई बार आई जे की जगह एक्स वाई यूज़ कर लेता है, आई जे के की जगह X Y Z, X Y Z की आई जे के यूज़ कर लेता है। आज ही मैंने एक ई एम वेव का सवाल देखा था जिसमें उन्होंने गलती करी थी, क्वेश्चन बोनस नहीं होता है, ठीक है। कई बार कैपेसिटेंस निकालने में वो खुद ही गलत फॉर्मूला यूज़ कर लेता है, ठीक है, क्वेश्चन बोनस नहीं होता है जब तक कि बाकी सारे ऑप्शन क्लियरली रिजेक्टेड हो तो क्वेश्चन बोनस नहीं होता है, ठीक है। तो माफ़ी, माफ़ करना आना चाहिए हमें, आगे बढ़ना चाहिए, अपना हित देखना चाहिए, थोड़ा स्वार्थी बनना चाहिए कि वेट 2.6 ना क्वेश्चन में बोनस करा के रहूँगा, हड़ताल करेंगे, इंकलाब जिंदाबाद करेंगे, क्वेश्चन को हम नहीं सॉल्व करेंगे। कैसे कर दी गलती, कर देते हैं, उन्हीं के हाथ में सब कुछ, उन्हीं के हाथ में मार्क्स देना, नहीं करेंगे बोनस, जो उखाड़ना है उखाड़ लो, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखना है, यहाँ पे फंसना नहीं है, यहाँ पे सोचने नहीं बैठना है कि हमने क्या करा, हमारी गाड़ी नहीं छुड़वानी है। 2.6 केजी है ना, मास है, बात खत्म, ठीक है। तो helium balloon of rubber has a weight 2.6 KG weight mass, ठीक है, and is use to lift a weight of M K G. M K G हमें उठाना है, ठीक है। The volume of the fully inflated balloon is V metre cube, ठीक है। The pressure of helium inside is always equal to atmospheric pressure, ठीक है। तो अंदर प्रेशर बाहर प्रेशर बराबर है, ठीक है, ऐसा होता नहीं होता, ठीक है। बलून है कॉन्केव साइड पे, मैंने आपको बताया था ना, मैंने आपको जब surafce tension पढ़ाई थी तो बताया था ना कि इस साइड प्रेशर P1 है, इस साइड P2 है, तो P1 is greater than P2। Concave side पे प्रेशर ज़्यादा होता है। तो बलून है तो बलून में क्लियरली कॉन्केव साइड है, तो अंदर प्रेशर थोड़ा सा ज़्यादा होगा बाहर से, ठीक है, पर उसकी कॉन्केविटी बहुत ज़्यादा नहीं होगी। और कुल मिला के लेखक ने कहा है कि अंदर बाहर प्रेशर बराबर है तो बराबर है। हमारा नॉलेज जो है वो किसी काम का नहीं है लेखक की लेखी के आगे। लेखक, लेखक कहता है suppose sun rises from the west, बिल्कुल sun rises from the west, बात खत्म, we have no other interest than what the author is saying, ठीक है। तो अंदर और बाहर प्रेशर बराबर है, एटमॉस्फेयर का प्रेशर और बलून के अंदर प्रेशर बराबर। तो बलून ऊपर क्यों जाएगा बच्चों, अगर प्रेशर बराबर है तो बच्चों बलून प्रेशर के डिफरेंस की वजह से नहीं जाता, बायंसी फोर्स की वजह से ऊपर जाता है, ठीक है। अंदर जो हवा जो एज ए मीडियम है उससे हमारा जो मटेरियल है उसका जो है क्या है, ग्रेविटेशनल फोर्स कम है। अगर वहाँ पे मीडियम होता, वहाँ पे हवा होती, बलून की जगह अगर हवा होती तो वो हवा पे जो ग्रेविटेशनल फोर्स लगता है, जो बलून पे लग रहा है वो अगर कम है तो net buoyancy force gravitational force से ज़्यादा होता है, इसलिए चीज़ ऊपर जाती है, ठीक है बच्चों। तो हीलियम डेंसिटी लेस डेंस होने की वजह से जाता है, प्रेशर का इसमें रोल नहीं होता है, ठीक है बच्चों। तो इक्वल है, मान लिया इक्वल है, इक्वल तो अंदर कम है, मानते हैं हम अंदर कम है, ठीक है। बलून जो है हम ऐसा बनाते हैं, इस तरह से बना लेते हैं, इस तरह से हमारा बलून है, ठीक है, इस तरह से बलून है, अंदर प्रेशर कम है, हाँ है, कम है, उसने बोला है तो है, बात खत्म, ठीक है। तो हमारा बलून ऐसा बन जाता है। The average molar mass of air is 30, ठीक है, ये कहीं यूज करना होगा हमें hopefully. The ambient temperature is 27 degree Celsius, तो उसको हम केल्विन में बदल लें, कहीं ना कहीं ये जो है हमें P V equals to N R T use करना के बोलेगा, कर लेंगे, P V equals to N R T हमें आता है।
ठीक है। तो, तो 300 केल्विन कुछ ज़्यादा उसमें है नहीं। नेग्लेक्ट थिकनेस, थिकनेस उसकी नेग्लेक्ट करनी है। एटमॉस्फेरिक प्रेशर इज, uh, 100 के पास्कल, 10 की घात 5 पास्कल होता है, सही है। एटमॉस्फेरिक प्रेशर इज 1 एटीएम, ठीक है। तो minimum volume of V balloon needed is 2.5 metre cube, तो मिनिमम वॉल्यूम निकालना है, ठीक है। तो मिनिमम वॉल्यूम कब होगा, एम हमें दिया नहीं है, तो एम जब जीरो होगा, जो हमें लिफ्ट करना है वो जीरो होगा, तभी मिनिमम वॉल्यूम होगा। उस केस में बायंसी फोर्स और ग्रेविटेशनल फोर्स बराबर करना है। तो कैसे करेंगे हम इसको, आ, कैसे करेंगे, कर लेते हैं, करते हैं। सबसे पहले एफबीडी बनाते हैं। तो ये हमारा बलून है, इसमें नीचे एम है और इस पे जो, अ, एफबीडी बनाते हैं, अच्छे से बनाते हैं बच्चों, थोड़ा प्यार से करते हैं, अच्छे से बनाएंगे ना तो अच्छा होगा, फील सवाल सॉल्व करने का धक धक ही कम करेगी, सवाल सॉल्व होगा। तो ये हमारा बलून है, ये हमारा मास है और बलून का वॉल्यूम जो है एनवेलप का 2.6 है। हवा का वॉल्यूम तो हम टेंशन, हवा, हवा का मास की टेंशन नहीं लेंगे, अंदर हीलियम जो है ना, हीलियम जो है उसकी मास की टेंशन नहीं लेंगे, लेंगे नहीं लेंगे, लेनी है कि नहीं लेनी है एक बार में बता दो, देख लेते हैं भैया। हवा का जो है मोलर मास 30 दिया है, हीलियम का कितना होता है बच्चों, मुझे ज़्यादा तो नहीं आता, पर मेरे हिसाब से इनर्ट गैस है, केमिस्ट्री सही में नहीं आती है, क्योंकि कैसे सर हो सर आपको केमिस्ट्री बिल्कुल नहीं आती, पर मुझे अल्फा पार्टिकल तो आता है, Physics में अल्फा पार्टिकल होता है, उसमें 4 होते हैं एक में, तो, अ, और 4, अ, के अलावा और हीलियम इनर्ट गैस है तो एच ई टू तो होगा नहीं, तो 4 ही होगा, ठीक है। तो जितना आता है उतना बहुत है, हाँ। तो 30 और 4, 30 और 4 कंपेरेबल है, ठीक है। तो हम जो है उसको, हम उसमें बदतमीजी नहीं कर सकते, हमको जो है एक्चुअली अंदर का मास भी लेना पड़ेगा, लेना पड़ेगा, ठीक है। तो इसमें, अ, ये, इसको मैं एम वन ले लेता हूँ, हाँ बेटा, I will consider this as M one, life आसान रहेगी, ठीक है। और तो कुछ दिया नहीं है ना, ठीक है, 300 और बाकी सब चीज़ें स्टैंडर्ड है, ठीक है। ये कहीं लिख लेते हैं हमारा डाटा, हम्म, जो उसका एनवेलप का मास जो है वो 2.6 के जी है और टेम्परेचर 300 केल्विन है और, अ, प्रेशर स्टैंडर्ड है, ठीक है। कुछ छोड़ा तो नहीं है, ठीक है। वॉल्यूम पूछा मैं, तो बनाते हैं एफबीडी। तो यहाँ पे नीचे फोर्स लग रहा है, नीचे फोर्स कितना लग रहा है, M plus M one into G. उसके अलावा नीचे लग रहा है rho of helium into V G, और ऊपर फोर्स लग रहा है जो इसको बैलेंस कर रहा है rho of air into V G, buoyancy force. I hope सारे फोर्स कंसीडर कर लिए मैंने, ठीक है।
फोर्स बैलेंस कर देते हैं। तो rho of air into V into g is equal to minimum force, acceleration zero करना है, हाँ, rho of helium into V into g plus M plus M one into g. तो जी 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 तो चले गए, कहाँ गए जी, हाँ जी हो जी, तो एम प्लस एम वन बटा डेल्टा रो, ठीक है, यही इसका वॉल्यूम होगा मिनिमम, ठीक है। और मिनिमम के लिए आ, लिख लेते हैं, अच्छे से करते हैं, हाँ, ताकि गलती ना हो। तो क्या लिखें, next step for V minimum M one M equals to zero, और एम वन हमने टू पॉइंट सिक्स लिखा ही था, तो वी मिनिमम इक्वल टू ढाई बटा डिफरेंस इन डेंसिटी, तो डेल्टा रो। अच्छा रो तो हमें पता ही नहीं है, वो तो हमें मोलिकुलर वेट दिया था, कांड कर दिए हम तो। अब अब क्या करें, निकालते हैं निकालते हैं, ठीक है। फॉर्मूला लिखते हैं, पीवी बराबर एन आर टी, और इसको चेंज करते हैं तो पी बराबर rho R T by M W आ जाता है, ठीक है। एन को आप क्या लिखो, capital M by M W लिखो, एम बाई वी को रो लिखो, तो ये आ जाता है। तो यहाँ से हमारे पास आया rho equals to P into M W divide by R T, और डेल्टा रो बराबर पी तो सेम है, आर टी भी सेम है, इंटू डेल्टा एम डब्ल्यू, ठीक है। तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, प्रेशर है हमारा दस की घात पाँच divide by eight point three one four गुणा temperature three hundred into M W. M W कितना था, तीस और चार, है ना, तीस और चार, तीस और चार का डिफरेंस होता है छब्बीस, ठीक है, तो छब्बीस। और अगर आप यहाँ पे इस सवाल को ऐसे छोड़ देते हो तो आपको मिलता है माइनस वन, और जो ये जो है हर दो तीन साल में जो है एडवांस में लोग वो माइनस वन लेके आते हैं। क्यों लेके आते हैं, बहुत सीधी सी बात है, यहाँ पे आपको मॉलिक्यूलर वेट जो होता है ग्राम में होता है, आपको ऐसा यूनिट यूज़ करने के लिए माइनस थ्री लगाना पड़ता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना बच्चों, हाँ, मेरे कहने पे, just for me please remember this ten to the power minus three, ठीक है। तो अब हम क्या करें, अब हम हो गया हमारा, इतनी मेहनत नहीं होती, ठीक है, आलसी आदमी है तुम्हारा सर। तो ये एक दो तीन चार पाँच ख़त्म, ठीक है, और आठ तिया चौबीस, चौबीस और तीन तिया नौ, तो I am getting twenty four point nine, तो उसको मैं पच्चीस ले लेता हूँ, ठीक है। तो दिस इज ट्वेंटी सिक्स, ऑप्शन ही तो मैच करना है, अप्रॉक्सीमेटली चलता है। और वैसे भी पच्चीस बटा छब्बीस बटा पच्चीस काफ़ी एक्यूरेट है, बहुत ज़्यादा इसमें अप्रॉक्सीमेशन नहीं किया, बहुत ज़्यादा अप्रॉक्सीमेशन करता था मैं इसको वन कर देता, ठीक है, इसीलिए मैंने कहा था कहीं गलती ना हो। छब्बीस बटा पच्चीस, वी मिनिमम इज इन दोनों का difference two point six divide by delta rho, delta rho हमारा कितना आया छब्बीस बटा पच्चीस, तो छब्बीस बटा पच्चीस, तो टू पॉइंट सिक्स को छब्बीस बटा दस लिखेंगे तो आ जाएगा मेरा ढाई मीटर क्यूब, ठीक है। पहला आंसर तो मेरा आ गया इस सवाल का, कितना आया ढाई मीटर क्यूब, ठीक है, तो ढाई मीटर क्यूब सही, अच्छा हुआ मैंने उसको एक नहीं किया है ना, तो ये हमारा आंसर दिस इज ट्रू, ठीक है, हो गया, मिनिमम ही निकाल लिया। नेक्स्ट बारह किलो उठाना हमें, to lift twelve K G volume needed is this much, ठीक है। अब हमें बारह किलो उठाना है, बारह किलो उठा लेते हैं, ठीक है। तो वी अभी जो है हमारा मास कितना है, एम इक्वल्स टू कितना हो गया, कितना हो गया, कितना दिया था, कहेगा सर कितना भूल जाते हो अभी, एक सेकंड, बारह किलो है ना, बारह किलो उठाना हमें, तो वॉल्यूम कितना चाहिए निकाल लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास फॉर्मूला तो है ही हमारे पास, so let's solve this. So V needed equals to M plus M बारह plus two point six divided by M plus M one बटा बटा क्या करेंगे, बटा क्या था डेल्टा रो, छब्बीस बटा पच्चीस, छब्बीस बटा पच्चीस। तो वॉल्यूम नीडेड इज, मोटा मोटा कर लेते हैं, चौदह पॉइंट छः इंटू पच्चीस बटा छब्बीस, ठीक है। तो ये सॉल्व करने की हमें ज़रूरत नहीं है, क्योंकि चौदह पॉइंट छः को पच्चीस बटा छब्बीस से मल्टीप्लाई करोगे तो दस तो नहीं मिलेगा, ठीक है, और उसमें ऑप्शन क्या है दस, ठीक है। तो clearly this has to be wrong. भाई चौदह पॉइंट छः को अगर आप पच्चीस बटा छब्बीस से गुणा करोगे तो दस तक थोड़ी पहुंचोगे, चौदह तक पहुंचोगे, तेरह तक पहुंचोगे, अरे बारह तक पहुंच जाओगे, दस तो नहीं पहुंचोगे, ठीक है। If balloon is in equilibrium at height above ground, it will be in equilibrium near ground also. तो हाइट के साथ क्या बदलता है बच्चों, हाइट के साथ जो है हवा, जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं, ये छठी सातवीं आठवीं में पढ़ा होगा, जैसे हम ऊपर जाते हैं हवा जो है हल्की हो जाती है, डेंस से उसकी रो कम हो जाती है, ठीक है। अगर हवा की रो कम हो जाती है तो बायंसी फोर्स कम होगा, ठीक है। तो अगर बायंसी फोर्स कम होगा ऊपर, फिर भी वो इक्विलिब्रियम में। तो जब हम नीचे लाएंगे उसको, भाई हम उसको शिमला ले गए, शिमला ले गए या शिमला से भी ऊपर ले गए, शिमला से ऊपर क्या होता है बच्चों, आई डोंट रिमेंबर, ठीक है, मैं गया हुआ आता हूँ, ठीक है, बट हाँ आई डोंट रिमेंबर, नैनीताल ले गए या कहीं भी ले गए, ठीक है, हम उसको नैनीताल ले गए, वहाँ पे वो इक्विलिब्रियम में है, या औली ले गए या बद्रीनाथ ले गए, ठीक है, भगवान को याद करते हैं, भगवान ही हमें पार कराएगा, तो बद्रीनाथ ले गए बलून को, वहाँ इक्विलिब्रियम में है, वहाँ बायंसी फोर्स क्लियरली कम है, ठीक है। तो जब उसको ज़मीन पे लाएंगे, टेम्परेचर तो कांस्टेंट कंसीडर करना ही है, ठीक है, तो जब हम ब-, ज़मीन पे लाएंगे तो क्या होगा, बायंसी फोर्स बढ़ेगा तो एक्सिलरेट होगा, ठीक है। बलून ऊपर जाएगा तो ऊपर जाता थोड़ी रहता है, अगर हाइट मतलब कहीं पे जाके वो इक्विलिब्रियम में आ ही जाता है। तो if it is in equilibrium at height above ground it will be in equilibrium near ground, ना ना मुन्ना ना, नीचे वो एक्सिलरेट करेगा, ठीक है। If v equals to पंद्रह and m equals to one, balloon का एक्सेलरेशन निकालना, ठीक है भाई। अभी तो हमने इक्विलिब्रियम निकाला था, अब एक्सेलरेशन निकाल लेते हैं, तो यही एफ बी डी काम आएगा, तो यही कर लेते हैं। इसको हम क्या करते हैं, थोड़ा सा छोटा कर देते हैं, ठीक है। इसको हम इतना भी छोटा नहीं कर सकते, इतना छोटा कर लेते हैं, ठीक है। तो अब हमें एक्सेलरेशन निकालना है, ठीक है, एक्सेलरेशन निकालना है, आ, तो क्या है, वी पंद्रह दिया है, एम एक के जी दिया है, वी ढाई है, ढाई था तब इक्विलिब्रियम में था, पंद्रह है तो क्लियरली एक्सेलरेशन जो होगा ऊपर की तरफ होगा, ऊपर वाला फोर्स बड़ा होगा, ठीक है। तो अगर हमें एक्सेलरेशन निकालना है तो एक्सेलरेशन होगा ऊपर वाला फोर्स, ऊपर वाला फोर्स ये है, है ना, ऊपर वाला फोर्स ये है, ठीक है। तो ये है माइनस नीचे वाला फोर्स, ये नीचे वाला फोर्स हो जाएगा, ठीक है, divided by mass of the system. तो जब माइनस करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा डेल्टा रो वी जी, जय हनुमान ज्ञान, minus M plus M one G. तो ये नेट फोर्स ऊपर की ओर हो गया, बटे, बटे में, बटे में आएगा, बटे में क्या बटेगा, सिस्टम का मास। सिस्टम का मास क्या होगा, M plus M one plus अंदर जो हवा है rho of helium into V, ठीक है। ये हमारा एक्सेलरेशन होगा। इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है, मेरे हिसाब से तो नहीं है, ठीक है। तो आ, ये एक्सेलरेशन हो गया। तो कितना आया हमारा, आ, कितना आया, डेल्टा रो, डेल्टा रो हमें पता है पच्चीस बटा छब्बीस गुणा वॉल्यूम दस माइनस वॉल्यूम कितना दिया है, दिया ना दस दिया ना, पंद्रह दिया, पंद्रह, पंद्रह, ठीक है। वॉल्यूम हमें दिया है पंद्रह, ठीक है, पंद्रह minus M plus M one, ठीक है, minus M plus M one, सही लिखा, सही बोल रहे हैं ना, अरे सही बोल रहे हैं, ठीक है। तो आ, मास हमें दिया एक और वो दिया है ढाई, तो हमारा कितना हो गया थ्री पॉइंट सिक्स बटे बटा three point six plus mass of the helium. Mass of the helium में हमारे पास हो जाएगा पंद्रह, उसका मास तो नेग्लेक्ट करना था एनवेलप का, into density of helium. Density of helium हमने निकाली थी, नहीं निकाली थी, है ना, तो वापस निकालनी पड़ेगी, निकाल लेते हैं। तो rho of helium is equals to pressure into molecular weight of helium. यहाँ पे वापस बार बार बता रहा हूँ, गलती नहीं करनी है। Ten to the power minus three, भूल न जाना, भूल ना जाना इसको, हाँ बेटा बहुत ज़रूरी है, गलती होती है, ठीक है। Divided by divide by R T eight point three one four into temperature तीन सौ, तीन सौ, ये हो गया हमारा rho of helium is equals to कितना हो गया चार बटे three into three into eight point three one four. Eight point three three into eight point three one four को हम ऑलरेडी छब्बीस यूज़ कर चुके हैं, तो हम उसको वापस छब्बीस ही रखेंगे, कुछ नया क्यों करें, है ना। अभी तक सारे सवाल उसी से करें, आंसर भी हमारा मैच कर गए, ठीक है। तो M plus M one, M plus M one हमारा कितना है, क्या कर दिए, पच्चीस बटा छब्बीस, ठीक है, इंटू पंद्रह वॉल्यूम माइनस इसका mass three point six obviously into ten G के लिए, divided by three point six plus rho of helium जो कि अभी हमने निकाली, कितनी निकाली, चार बटा छब्बीस, उसको मैं कर देता हूँ दो बटे तेरह, दो बटे तेरह इंटू वॉल्यूम अगेन पंद्रह, ठीक है।
तो इसको हमें सॉल्व करना है, ठीक है। तो इसको कैसे सॉल्व करें यार, हमारा आंसर कितना दिया है, हमारा आंसर दिया है हंड्रेड बाई थ्री, तैंतीस पॉइंट तीन तीन, ठीक है। तो इसको सॉल्व करता हूँ मैं, पंद्रह दूनी तीस और तेरह इंटू थ्री पॉइंट सिक्स, ठीक है, और वहाँ पे भी छब्बीस दिया है, ठीक है, ऊपर हो जाएगा छब्बीस इंटू थ्री पॉइंट सिक्स और फिर है हंड्रेड। तो इसको अगर मैं सॉल्व करने बैठूँ तो मेरे पास बैठने का टाइम तो है नहीं, तो ये बाकी जो चीज़ है वो दस बटा तीन आनी चाहिए क्योंकि वो दस है, ठीक है। तो पच्चीस इंटू पच्चीस बटा छब्बीस इंटू पंद्रह, ठीक है, minus three point six, three point six plus दो बटे तेरह इंटू पंद्रह, ठीक है। करते हैं करते हैं करते हैं, तो twenty five by twenty six into fifteen minus three point six into ten divided by three point six plus दो बटा तेरह, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, हो जाएगा, ठीक है, होगा, क्यों नहीं होगा, जब सबका हो रहा है तो अपना क्यों नहीं होगा, अरे बस समझ में, जब सबका हो रहा है तो हमारा क्यों नहीं होगा। तो पच्चीस बटा छब्बीस कहाँ से आया था, पच्चीस बटा छब्बीस आया था, जहाँ कहाँ से आया था बच्चों ये देख लेते हैं, यहाँ से आया था पच्चीस, छब्बीस बटा पच्चीस आया था, है ना। ये वॉल्यूम जो है ये कितना आया था बच्चे, यहाँ पे छब्बीस बटा पच्चीस आया था डेल्टा रो, उसको मैंने पच्चीस बटा छब्बीस कर दिया। यहाँ पे जो था छब्बीस बटा पच्चीस वॉल्यूम मिनिमम नीचे था डेल्टा रो, यहाँ पे डेल्टा रो ऊपर है, तो इसीलिए मैं उससे डर रहा था, ठीक है, इसलिए डबल चेक करना ज़रूरी होता है। देखा तो ये छब्बीस बटा पच्चीस आ गया यहाँ पे, ठीक है, और नीचे जो है वो अभी भी छब्बीस बटा पच्चीस, छब्बीस बटा पच्चीस कंपेरेटिवली आसान है, ठीक है। तो डेल्टा रो आ गया था हमारा छब्बीस बटा पच्चीस, ठीक है, छब्बीस बटा पच्चीस, तो यहाँ पे भी वो क्या होगा, यहाँ पे भी होगा पच्चीस, ठीक है, चार बटा पच्चीस, चार बटा पच्चीस डील करना छब्बीस से डील करने से बहुत आसान है, ठीक है, चार बटा पच्चीस, so this is four by twenty five into पंद्रह, बच गए, नहीं तो अभी लंका लग जाती, ठीक है। तो इसको जल्दी से हम अब सॉल्व कर लेते हैं। तो ये हो गया हमारा four by twenty five into पंद्रह और this is twenty six देखा, मुझे लगा ही था सवाल देख के। तो जब आप इतने सवाल करते हो ना, आपको इंट्यूशन हो जाता है कि ये जो सवाल है इसमें कैलकुलेशन का, इसीलिए सवाल लगाने लफड़ा पड़ सकता है, ठीक है। तो ये हो गया तीन, ये हो गया पाँच, ये हो गया तीन, ये हो गया पाँच, ठीक है। और इसको अगर मैं सॉल्व करूँ नीचे तो ये हो जाएगा, नीचे की तरफ आएगा मेरा बारह प्लस पाँच इंटू छत्तीस, पाँच इंटू छत्तीस, छः पंजे तीस, पाँच तीन पंद्रह, तो ये हो गया अट्ठारह, ठीक है। अट्ठारह और बारह, अट्ठारह और बारह होता है तीस, देखा तीस आ गया। ये पाँच तो गायब हो जाएगा, I don't really care about it, बारह प्लस अट्ठारह, ठीक है। अभी पाँच इधर भी गायब हो जाएगा तो यहाँ भी अट्ठारह आएगा, वाह मज़ा आ गया। अब छब्बीस इंटू तीन, छब्बीस इंटू तीन में होता है छः तीन अट्ठारह और तीन दूनी छः, सेवेंटी एट इंटू दस, ठीक है। अभी भी कुछ भी हो सकता है बट दैट्स फाइन, ठीक है। तो यहाँ पे आया सेवेंटी एट माइनस एटीन, तो सेवेंटी एट माइनस एटीन तो बचा सिक्सटी, सिक्सटी बाई थर्टी, मेरा आ रहा है sixty by thirty. Twenty six into three वापस चेक कर लेता हूँ, पच्चीस इंटू तीन कितना होता है बच्चों, पचहत्तर होता है, पच्चीस इंटू तीन कितना होता है, पचहत्तर होता है, तो वो छब्बीस इंटू तीन अठहत्तर होगा, ठीक है। पाँच इंटू थ्री पॉइंट सिक्स, पाँच तीन पंद्रह, छः पंजे तीस, अट्ठारह होता है, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं। और अट्ठारह और बारह जो होता है वो तीस होता है, ठीक है। तो जब ये चला जाएगा तो यहाँ से मेरा आंसर जो इसमें आ रहा है साठ बटा तीन इंटू दस, ठीक है, साठ बटा तीस, साठ बटा तीस यार आठ में से आठ गया, सात में से गया छः, सिक्सटी बाई थर्टी टू होता है, तो मेरा ट्वेंटी मीटर पर सेकंड स्क्वायर आ रहा है, ठीक है। क्लियरली यहाँ पे सही है, कोई गलती नहीं है, हमारा जो है आंसर जो है ये इसमें गलत दिया है, ठीक है। So this also option is wrong, ठीक है। So let us double check, ठीक है। ऊपर लगने वाला फोर्स में से नीचे लगने वाला फोर्स डिवाइडेड बाय मास हमारा एक्सेलरेशन होगा, ठीक। ऊपर जो फोर्स लग रहा है, ऊपर फोर्स लग रहा है rho into A into V G, नीचे लग रहा है rho H into V into G, तो उन दोनों में डिफरेंस होगा डेल्टा रो वी जी, बिल्कुल। उसके अलावा नीचे लग रहा है M plus M one into G, ठीक है, ये फोर्स लग रहा है M plus M one into G, M plus M one, एक का मास टू पॉइंट सिक्स है, एक का मास वन है, तो टोटल ये हो गया थ्री पॉइंट सिक्स, ठीक है। तो ये हो गया हमारा डेल्टा रो हमने निकाला था छब्बीस बटा पच्चीस, तो छब्बीस बटा पच्चीस इंटू पंद्रह माइनस थ्री पॉइंट सिक्स, ठीक है। तो जैसे इसको करेंगे हम तो यहाँ पे तीन बटे पाँच बचेगा और तीन बटे पाँच ही अट्ठारह हो जाएगा। छब्बीस इंटू थ्रू जो होता है वो कितना होता है, सेवेंटी एट होता है। सेवेंटी एट में से अगर हम एटीन माइनस करते हैं, ठीक है, तो सिक्सटी बचता है, सिक्सटी इंटू टेन ऊपर बचेगा, छः सौ बच रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल फर्स्ट क्लास। नीचे थ्री पॉइंट सिक्स तो एम प्लस एम वन हो जाएगा। उसके अलावा हमें हीलियम का भी मास लेना है, तो हमारा डेल्टा रो छब्बीस बटा पच्चीस आया था और ये जो है चार बटा पच्चीस आएगा, क्योंकि एक तीस था और एक जो था वो चार था, तो तीस माइनस चार छब्बीस था और जो चार था वो चार था, ठीक है। तो ये भी कितना आएगा, तीन बटे पाँच आएगा, पाँच into three point six again अट्ठारह हो जाएगा, अट्ठारह प्लस बारह, अट्ठारह प्लस बारह जो है मेरे हिसाब से तो तीस ही होता है, तो छः सौ बटा तीस करेंगे तो बीस होगा, तो क्लियरली ये ऑप्शन जो है गलत है, ठीक है। इसका एक्सेलरेशन जो है इतना नहीं होगा, ठीक है। वॉल्यूम फिफ्टीन है ना, फिफ्टीन है, ठीक है, फिफ्टीन बाई ट्वेंटी फाइव, सारी चीज़ें डबल चेक कर लेना, ठीक है। तो आंसर इसका जो है सिर्फ और सिर्फ बच्चों कितना होगा, ए होगा, थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री नहीं होगा, ठीक है। अब उसने थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री कैसे निकाला, उसने क्या किया होगा, उसने नीचे टोटल मास नहीं लिया होगा, वो भूल गया होगा, वो कित क्या भूल गया होगा बच्चों, वो कुछ भूल गया होगा। It doesn't matter, we are not worried about what he did wrong, ठीक है। हमने डबल चेक कर लिया, हमारा सब सही है, ठीक है, दैट इज मोर इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो इस तरह से सवाल करते हैं। बायंसी फोर्स का सवाल आपका होगा, इसमें क्या है, कुछ भी नहीं है, ठीक है, बिल्कुल सिंपल है। एफबीडी बनाया हमने, पहले बैलेंसिंग था, बैलेंस कर लिया, फिर हमें डेल्टा इसमें रो चाहिए था, डेल्टा रो था नहीं हमारे पास, तो हमने डेल्टा रो निकाल लिया। डेल्टा रो कैसे निकालते हैं, P V equals to N R T का एक छोटा सा यूज़ करते हैं। उसकी दूसरी फॉर्मेट जो होती है बच्चों, ये वाली फॉर्मेट हमें याद होनी चाहिए। एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखना है, हमेशा क्या ध्यान रखना है, ये ten to the power minus three जो है बच्चों, ये आप भूल जाते हो, मैं भी भूल जाता हूँ, मैं भूल जाता था किसी ज़माने में, अब नहीं भूलता, ठीक है, क्योंकि अब कर ली ना प्रैक्टिस। तो ये हो गया चार बटा पच्चीस, इसका आंसर आएगा। और इस तरह से हम निकाल सकते हैं कि किस पे बैलेंस होगा, कौन सा मास चाहिए, तो उसके लिए कितना वॉल्यूम चाहिए आपको बैलेंस करने के लिए, और अगर वॉल्यूम आपके पास ज़्यादा है तो आपका जो एक्सेलरेशन होगा वो क्या होगा, ठीक है। So I hope this question is very very clear, ठीक है, आपको इसमें कोई दिक्कत ना आए, इस तरह के सवाल आप कर सकें, एक्सेलरेशन निकाल सकें, ऊपर का एक्सेलरेशन, नीचे का एक्सेलरेशन और बायंसी फोर्स, और क्या होने वाला है, कैसे होने वाला है, बैलेंस कैसे करना है, everything you can do very very well, ठीक है। सो बढ़ते हैं बच्चों अगले सवाल की ओर। आपके लिए आपकी आंखों के सामने आपकी स्क्रीन पे रहा ये, ठीक है। तो ये बहुत ही सिंपल सवाल है बच्चों, ठीक है, मैंने पहले ही आपको बता दिया, बहुत ही सिंपल सवाल है, जितना बड़ा दिखता है सवाल उतना ही सिंपल होता है ज़्यादातर केस में। तो मैं जा रहा हूँ बाहर स्क्रीन के, आप प्लीज़ पॉज करके इसको अटेम्प्ट जरूर कीजिए। थैंक यू. ठीक है बच्चों, तो आई होप आपने अटेम्प्ट किया है और क्वेश्चन पढ़ते हैं। तो तीन टंकियां हमें दी है, T one, T two, T three, ठीक है। तीनों टंकियों में क्लियरली टी वन काफ़ी बड़ी है, are they are sitting on three weighing scale S one, S two and S three, ठीक है। तो जो टंकियां हैं वो वेइंग स्केल पे ही हमने रख रखी है, ठीक है, रिस्पेक्टिवली रख, रिस्पेक्ट के साथ रखी है, रिस्पेक्टिवली मतलब जानते हो क्या होता है, रिस्पेक्ट के साथ रखी है, ठीक है। टैंक टी वन, अच्छा टैंक टी वन यहाँ पे वन सबस्क्रिप्ट में है, यहाँ पे वन साथ दिए हैं, कोई बात नहीं, हो जाती है गलतियाँ, इट्स ओके।
Tank T one has a spout. Spout मतलब होता है ना, I am a little tea pot short and, ऐसा कुछ बच्चों को राइम्स होती है ना, तो जिस जो नलिका जो टी पॉट में होती है जिससे चाय पोर करते हैं उसको स्पाउट बोलते हैं। तो यहाँ पे जो स्पाउट जो दिख रहा है मुझे, एक ही स्पाउट दिख रहा है, वो ये है, उस स्पाउट से टी टू भरा जा सकता है, ठीक है। Tank T one has a spout as shown, दिखाया जैसे, ठीक है, and water has been filled in it to a level just below the spout, ठीक है। बिल्कुल स्पाउट को छूते हुए हमने इसको भरा है, पानी जो है हमने ना बच्चों यहाँ तक भर दिए बिल्कुल, ऑब्वियसली इससे ज़्यादा तो भर नहीं सकते ना, ठीक है, तो जितना भर सकते उतना भर दिए, ठीक है, स्पाउट अगर खुला है तो। The other two tanks are empty, बाकी दोनों जो है ना वो खाली खाली है, ठीक है। और reading of the three scales are बीस के जी, पहले वाला का बीस किलो है, दूसरे वाला मतलब टैंक का ही वजन चार किलो है, और तीसरे की रीडिंग जो है वो तीन किलो है, ठीक है। फोर के के जी बॉडी, चार किलो का आ, एक बॉडी लाके हमने टैंक टी वन में डाल दी है और वो तैर रही है, it is it floats in the water, ठीक है, धीरे से डालिए बिल्कुल, ऑब्वियसली कुछ लहरों वहरों का काम नहीं है, ठीक है। Now the reading of S three scale, S three scale की जो पहले रीडिंग थी बीस चार तीन तीन थी, इज फाउंड टू बी साढ़े छः, फोर के जी। अच्छा, ये रीडिंग भी रिस्पेक्ट के साथ ली गई है, बीस चार और तीन, ठीक है। तब रीडिंग जो तीन से साढ़े चार हो गई, ठीक है, तो इसमें पानी आ गया बच्चों, और कितना पानी आ गया, डेढ़ किलो पानी आ गया। What is the reading of the other two scale, S one, S two, S three, सबकी हमें रीडिंग बतानी है। Assume that the water remains inside the tank, पानी जो है सभी में उतना ही रहे, ठीक है। तो इसको यही कर सकते हैं बिना कुछ लिखे, ठीक है। इसमें पानी था पहले जीरो, ठीक है, इसमें कितना पानी था, इसमें पानी था जीरो, तीन किलो उसका वजन था, अब वजन हो गया साढ़े चार, पहले था तीन, तीन से हो गया साढ़े चार, तो इसमें पानी आया, कितना आया, डेढ़ लीटर पानी आया, डेढ़ किलो डेढ़ लीटर पानी आया, one point five K G water, ठीक है, डेढ़ किलो इसमें पानी आया। ये बॉडी हमने इसमें डाली, ये फ्लोट कर रही है, चार किलो का हमने इसमें सामान डाला, हल्का पानी से फ्लोट कर रहा है। चार किलो सामान को सपोर्ट करने के लिए पानी कितना डिस्प्लेस होगा, पानी कितना डिस्प्लेस होगा, चार किलो डिस्प्लेस होगा, ठीक है। तो अगर हम इसमें फोर के जी डालते हैं तो यहाँ से पानी कितना निकलेगा, फोर के जी निकलेगा। अरे बात समझ में भाई, अगर आप फोर के जी बॉडी को सपोर्ट कर रहे हो, फोर के जी वाटर डिस्प्लेस होगा, आप डिस्प्लेस होगा ऊपर तो जा नहीं सकते, वाटर तो हमने मैक्सिमम लेवल पर रखा ही है, ऑब्वियस सी बात है, तो चार किलो पानी उसमें जाएगा। अब डेढ़ वहां पहुंच गया, वहां कितना पहुंच गया, डेढ़ पहुंच गया, चार निकला वहां डेढ़ पहुंचा, बीच में वाला कहाँ गया, बीच वाले के पास गया, बाकी पानी कहाँ गया, बीच वाले के पास गया, चार उसको मिला, डेढ़ आगे दिया, तो इसको पास कितना रहा, ढाई किलो का हाथ, ढाई किलो का पानी, ठीक है, चार निकला पहले से, क्यों? चार किलो की बॉडी फ्लोटिंग आई, मैक्सिमम लेवल था, चार किलो पानी डिस्प्लेस हुआ, ठीक है, चार किलो की बॉडी आई, ढाई और डेढ़ आगे चला गया तो ढाई इसमें रह गया। तो इसकी रीडिंग क्या रही? इसमें तो चार किलो बॉडी डाली, चार किलो पानी निकाल दिया, इसकी रीडिंग जो बीस थी अभी भी बीस है, इसकी रीडिंग चेंज नहीं हुई, अभी भी रीडिंग इसकी कितनी बच्चों? बीस है। चार किलो डाल, चार किलो पानी निकल गया। सेकंड वाले की रीडिंग कितनी है? सेकंड वाले की चार थी, ढाई किलो पानी आ गया, चार थी, ढाई किलो पानी आ गया, कितनी रह गई? साढ़े छः। तीसरे की रीडिंग सवाल में दी है साढ़े चार। क्वेश्चन सॉल्व हो गया, ठीक है। क्योंकि इतना सिंपल सवाल, इतना भी सिंपल नहीं है यार, तुम बिल्कुल आ जाते हो उस पर, कर ले, कर लो, कर लो, अटेम्प्ट कर लो, हो जाए। पर इस सवाल है दिखने में इतना बड़ा दिख रहा है, इतना सारी चीज़ें हैं, एक्चुअली सिंपल है अगर आप की कंसेप्ट क्लियर है, ठीक। क्या करा हमने? कुछ नहीं किया, कंजर्वेशन ऑफ वाटर करा है, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या करी, ऊपर भरा चार किलो बॉडी को जो चार किलो पानी डिस्प्लेस करेगी, चार किलो पानी डिस्प्लेस किया, डेढ़ उधर पहुंचा, ढाई इधर पहुंचेगा। क्वेश्चन इज नाउ सॉल्व, ठीक है। सो आई होप इस तरह के सवाल, सिंपल सिंपल सवाल आप लोग कर पाएँ, अच्छे से कर पाएँ। और एक जो है अगले सवाल की हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये सवाल थोड़ा अच्छा है, ठीक है। आप कहोगे नहीं सर ये भी सिंपल है, ठीक है, छोटा सा दिख रहा है, इतना भी सिंपल नहीं बच्चों, अच्छा सवाल है, प्रॉपरली अच्छा सवाल है, ठीक है। कर लो, पॉज करके कर लो, अगर आपको लग रहा है सिंपल है, पॉज करके कर लो, सॉल्व करते हैं इसको उसके बाद, ठीक है। मैं जाता हूँ स्क्रीन के बाहर, ठीक है बच्चों, करते हैं सवाल। क्या दिया है इस सवाल में हमें, क्या करना है कि we have a tap above an empty rectangular tank, ठीक है, मैं सामने से सवाल पढ़ रहा हूँ, ठीक है। So after a tap above an empty rectangular tank has been opened, the tank is filled with water at a constant rate in time T one. तो हमारी जो टंकी है उसको भरने में टी वन समय लगता है, ठीक है, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। उसके बाद हमें कहा गया, अच्छा मैं सामने से पढ़ने की कोशिश करता हूँ इस बार सवाल, ठीक है। After the tap has been closed, ठीक है, तो हमने क्या किया, उसके बाद टंकी में से नल को बंद कर दिया, ठीक है। पोकिंग ए स्मॉल होल, ठीक है, छोटा सा छेद कर दिया at the bottom of the tank, ठीक है, at the bottom of the tank, हमने टैंक के जो है पैंदे में एक छोटा सा छेद कर दिया, तो जो टैंक है it empties in duration of time T two, ठीक है, तो टी टू टाइम में जो है वो टैंक जो है खाली हो जाता है, ठीक है। तो जब नल खोलते हैं तो टी वन में भरता है, छेदा कर देते हैं तो उसके बाद टी टू में वो खाली हो जाता है। अब हमने क्या किया, अब हमने कुछ कांड किया है। हमने क्या कांड किया है, if the tap about the tank is now opened again, अब हमने टैंक को ऊपर जो है टैप को खोल दिया, ठीक है, for what ratio of T one by T two, T one by T two के किस रेशियो के लिए विल द टैंक ओवरफ्लो। ठीक है, आ रही बात समझ में? नहीं आ रही समझ में? भाई एक टाइम लगता है टैंक को भरने के लिए, छेद करने पे एक टाइम लगता है टैंक को खाली होने के लिए। ठीक है, अब नल भी खोल दिया, छेद भी छोड़ रखा है, नल भी खोल दिया, छेद भी छोड़ रखा है, तो क्या होगा, क्या कंडीशन है कि टैंक, टैंक टंकी जो है हमारी वो क्या होगी, वो जो है ऊपर भर जाएगी, ऊपर से पानी ढुलने लगेगा उसमें, क्या कंडीशन होगी। ठीक है, क्वेश्चन समझ में आया? वापस समझाए, वापस समझाए, वापस समझाते हैं। ठीक है, तो वापस से समझ लो, जल्दी से समझ लो क्या है समझने की बात कि ये हमारा टैंक है, इस टैंक में हमने कर दिया छेद, ठीक है, और ऊपर लगा है नलका, ऊपर लगा है नलका, नलके में से पानी आ रहा है। ठीक है, तो हमें बताना है कि क्या कंडीशन रहेगी कि ये जो टैंक है ये भरता जाए भरता जाए और पानी ऊपर से ढुलने लग जाए। ठीक है, आ रही बात समझ में कि पानी इसमें भर रहा है और पानी जो है इसमें धीरे धीरे ओवरफ्लो हो जाए। ठीक है, द वाटर ओवरफ्लोज। ठीक है, तो सबसे पहले भरने का टाइम निकालते हैं हम। ठीक है, तो टैंक के भरने का टाइम जो है, मान लो नलके से जो पानी आ रहा है वो हम मान लेते हैं एस लीटर पर सेकेंड या एस के जी पर सेकेंड, लीटर के जी एक ही बात है। ठीक है, और इसके हाइट मान लेते हैं एच और इसका बेस एरिया मान लेते हैं ए। ठीक है, इसका छोटे वाले का एरिया मान लेते हैं स्मॉल ए। ठीक है, तो भरने का टाइम निकाल लेते हैं, T one is equal to कितनी देर में भरेगा पा tank, total volume, total volume कितना है इसका, एच इंटू ए बटा उसको भरने की रेट, वॉल्यूम आने की रेट विच इज़ एस। ठीक है, S S I, S I पर, पर सेकेंड, एस जो है उसको एस आई में ले लेते हैं ना, तो एस मीटर क्यूब, क्यूब को M, S metre cube per second. ठीक है, तो obviously total volume divide by भरने की रेट। ठीक है, खाली होने की रेट क्या होता है, खाली होने का टाइम क्या होता है बच्चों, खाली होने का टाइम क्या होता है, ये आपको याद होना चाहिए। ठीक है, वो निकालना भी आना चाहिए और आपको याद भी होना चाहिए। तो खाली होने का टाइम मैं बता देता हूँ, by A into root two H by G, ये टैंक के खाली होने का टाइम होता है। ठीक है, निकाल के बताएं, कहीं भी देख लेना यार किसी वीडियो में, चलो बता देते हैं, तुम कह रहे हो इसलिए बता देते हैं। ठीक है, तो मान लो जो टैंक है इसमें अभी वाई हाइट तक पानी भरा है, पानी के बाहर जाने की रेट होती है रूट टू जी वाई, ठीक है। तो पानी के नीचे आने की जो रेट होगी, ठीक है, capital A into D Y by D T is equal to small A, ये कांस्टेंट वॉल्यूम वाली इक्वेशन है, A one V one equals to A two V two root two G Y, ठीक है। एक जगह माइनस लगेगा, it doesn't matter, minus plus में हम डील नहीं करते, ठीक है। तो इसको सॉल्व करेंगे तो A by A into D Y by root two G Y equals to D T, और वाई जो है एच से जीरो जा रहा है, पर हमने माइनस नहीं लगाया तो जीरो से एच ले लिया। डोंट वरी दया, इट्स ओके। तो यहाँ से हमारा टाइम आ गया ए बाय ए इंटू, इसको क्या करेंगे, रूट वाई का इंटीग्रेशन कितना होता है, वाई की घात माइनस एक बटा दो का इंटीग्रेशन कितना होता है, वाई की घात एक बटा दो बटा एक बटा दो, तो टू ऊपर जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा one by root two G into two into root Y. तो टाइम हमारा आ गया ए बाई ए, और अगर एच वन से एच टू होता है तो root two H one by G minus root two H two by G, root two H by G तो आपको आता ही है, तो उन दोनों का डिफरेंस लेना है और एरिया के रेशियो से उनको मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो एच वन से एच टू भी आप आसानी से निकाल सकते हैं, तो root two H by G और H one by G minus H one by G H two by G, ठीक है। तो दिस इज़ वेरी सिंपल, ठीक है। तो ये हमने टाइम निकाल लिया, ठीक है। तो हमें पूछा टी वन टी टू का क्या रेशियो हो कि टैंक ढुलने लग जाए छेद होने के बावजूद, तो इनका रेशियो निकाल लेते हैं, T one by T two बराबर, तो ये ए, ए तो कट जाएगा, स्मॉल ए ऊपर जाएगा, H by S into root G by two H. तो यार इसमें तो ना तो एस हटा ना एच हटा, दिया है क्या सवाल में? घंटा कुछ नहीं दिया है, हैं? अलग से अलग से शिकायत तो नहीं करोगे? अरे सर को कुछ आता तो है नहीं, आपने किसको बना दिया, किसको जेई चैलेंजर पे उतार दिया है? आई थी बात सेटिंग करेंगे करेंगे, ठीक है। टी वन टी टू का रेशियो निकाला तो टी वन टी टू का रेशियो जो हमारा आया बच्चों वो एच और एस पे डिपेंड आया और छेद के एरिया पे भी डिपेंडेंट आया, ठीक है। ओवरफ्लो कराना है, ठीक है, थोड़ा सा दिमाग लगाओ। तो कोई टैंक कब ओवरफ्लो होता है, ठीक है, तो देखो शुरू में तो पानी भरेगा, ठीक है, जब पूरा टैंक खाली है, नलका लगाए थे, तो पानी भरेगा। क्यों? बाहर निकलने की स्पीड बहुत कम है। तो जैसे जैसे टैंक भरता जाएगा वैसे वैसे बाहर निकलने की स्पीड हाइट के साथ प्रोपोर्शनल एच बढ़ जाएगी, ठीक है। तो अगर हम इसको ढोलना है, ढोलना है तो बेसिकली इसकी आने की रेट एस और इसके बाहर जाने की रेट, बाहर जाने की रेट क्या होगी, A into root two G H. तो जब मैक्सिमम हाइट पे होगा, जब ये मैक्सिमम हाइट पे होगा उस समय भी पानी के गिरने की रेट ए, पानी के बाहर जाने की रेट से ज़्यादा होगी। पानी भाई ओवरफ्लो कब करता है, जब inflow is greater than outflow. भाई आपको होमवर्क मिलता जाए, आप करो नहीं तो ओवरफ्लो हो जाएगा ना दिमाग ऑब्वियसली। जब इनफ्लो आउटफ्लो से ज़्यादा है तभी ओवरफ्लो करेगा। और आउटफ्लो मैक्सिमम कब है, इस हाइट पे अगर इनफ्लो आउटफ्लो बराबर है तो ओवरफ्लो नहीं करेगा। तो बेसिकली क्या है कि हमारा जो इनफ्लो तो कांस्टेंट है, आउटफ्लो की मैक्सिमम रेट भी अगर इनफ्लो से कम है, बाहर जाने की मैक्सिमम रेट मतलब आपको आपकी होमवर्क करने की बढ़ा दी बढ़ा दी बढ़ा दी, चार घंटे कर रहे हो तो भी आपका बैकलॉग इकट्ठा हो रहा है, तब तो क्या ही होगा। आ रही बात समझ भाई आप रोज चार मतलब आप निपटाते आ रहे हो निपटाते आ रहे हो, ठीक है, चार घंटे छः घंटे होमवर्क कर रहे हो, फिर भी बैकलॉग बढ़ता जा रहा है, तो ओवरफ्लो तो होगा ही ना। तो यहाँ पे तो आउटफ्लो की जब मैक्सिमम रेट है वो अगर इनफ्लो से कम होगी तो ओवरफ्लो करेगा। ये ओवरफ्लो की कंडीशन है। तो हम T one by T two निकालने के बजाय उल्टा चलते हैं, क्या करते हैं, वो भगवान का नाम लेते हैं, भगवान सब सही करते हैं कि कंडीशन फॉर फॉर आउटफ्लो, ठीक है। सो सही से करते हैं, ऊपर लिखते हैं जय हनुमान, मन में मन में condition for outflow. And what is the condition for out uh, overflow? Not <laughs> outflow, inflow, outflow, condition for overflow, inflow, outflow, overflow. Inflow is more than max outflow, ठीक है, तो overflow. Inflow is S, this is greater than max outflow is small a into root 2h by g, sorry root 2gh, 2gh, ठीक है। अगेन हमें S और A और G A और H तो दिया नहीं है कहीं भी सवाल में, तो हम क्या करते हैं, S को T1 के टर्म्स में लिखते हैं, होपफुली हमारा सवाल हो जाए। तो यहाँ से हमें मिला S बोले तो H A by T one. जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहु लोक उजागर। This has to be greater than A into root two G H. अब ए हटाना है तो हमें T one by T two लाना है, भगवान को लाना है तो बुलाना तो पड़ेगा। तो यहाँ पे टी टू लिख लेते हैं, तो यहाँ से T one by T two मिल जाएगा, इंटू टी टू की वैल्यू डाल देते हैं, which was capital A by A into root two H by G. ठीक है, लग रहा है हो जाएगा। अरे तुम्हारे हैं ऐसे कैसे है? ठीक है, काटो। तो एक बटा दो, तो हो गया सवाल। अगर टी वन बटा T two, T one T two का रेशियो, टी वन खाली भरने का समय, टी टू खाली होने का समय, ठीक है, अगर खाली होने का समय भरने के समय के डबल से कम है, भरने का समय अगर दस सेकंड है और खाली होने का समय बीस सेकंड से कम है, तो हमारा टैंक ओवरफ्लो करेगा। आ रही बात समझ में? T one by T two has to be less than, तो ये दस बटा बीस नहीं हो सकता, दस बटा उन्नीस होगा, ठीक है, अच्छा तो भी चलेगा, ठीक है, हाँ, तो हाँ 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 हाँ, दस बीस नहीं हो सकता, दस उन्नीस नहीं हो सकता, दस इक्कीस हो सकता है, ठीक है। तो खाली होने का समय भरने के समय के डबल से ज़्यादा है। अगर भरने का समय दस सेकंड है तो खाली होने का समय अगर बीस से ज़्यादा है तो हमारा टैंक, कोई सा भी सिलेंड्रिकल टैंक हो, कोई सा भी यूनिफॉर्म टैंक हो, वो हमेशा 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 क्या करेगा, ओवरफ्लो करेगा, ठीक है। यार ये तो काम की चीज़ आ गई, ये हमें टंकी भरने का जो है वो पता होना चाहिए, ठीक है, पता होना चाहिए। अगर टंकी आपकी पाँच मिनट भरती है, आप नल खोलते हो तो अगर वो दस सेकंड से ज़्यादा लेती है खाली होने में, ठीक है, पूरी भरने पाँच में मोटर चला के पूरी भरने में अगर वो पाँच मिनट लेती है, नल खोलने पे खाली होने में वो दस मिनट से कम लेती है, तो मोटर भी चला के रखो और नल भी चला के रखो, कभी नहीं भरेगी। अगर वो दस मिनट से ज़्यादा लेती है खाली होने में, तो मोटर नल दोनों चला के अगर आप छोड़ दोगे और नहाने बैठ जाओगे तो टंकी जो है भर जाएगी और फिर मम्मी की आवाज़ आएगी, नल बंद कर दे, क्या बंद कर दे, मोटर बंद कर दे, टंकी पानी ढोल रहा है, ठीक है, पर आप नहा रहे होगे, ठीक है। तो अगर पूरी भरने में पाँच मिनट लगता है टंकी को और खाली होने में दस मिनट से कम लगता है, तब तो आप मोटर चला के नल चालू करके नहाने बैठ सकते हो। पर अगर भरने में पाँच मिनट लगता है और खाली होने में जो है टंकी पूरी खाली होने में पंद्रह मिनट लगता है, तो टंकी ओवरफ्लो करेगी। तो हमारा आंसर भी आना चाहिए। तो T one by T two has to be less than half for overflow. So so the answer is A and B. Zero point six और वन ऑब्वियसली आंसर हमारा नहीं है, ठीक है। तो, तो यार सिंपल सवाल था, बिना बात ही हम इसमें फंस गए थे, ठीक है। तो ये जो सवाल है ये हमने कर लिया, ठीक है। क्या क्या बच्चों इसमें हमें कहा गया भरने में टाइम टी वन लगता है, खाली होने में टाइम टी टू लगता है, टी वन टी टू के किस रेशियो के लिए टंकी जो है ढुलने लगेगी, ठीक है। हमने टी वन निकाल लिया, टी टू निकाल लिया, उनका रेशियो निकाल लिया और फंस गए। फिर हमने क्या किया, भगवान का नाम लिया, ठीक है। हमने बारीकी से सोचा टंकी कब ढुलती है, जब बेसिकली हमारी रेट जो है इनफ्लो की आउटफ्लो की मैक्स रेट से ज़्यादा है तो टंकी ढुलना तय है, ठीक है। तो हमने इनफ्लो की रेट को आउटफ्लो की मैक्स रेट से ज़्यादा कर लिया, वहाँ से हमने जादूगरी करके टी वन टी टू का रेशियो निकाला तो लेस देन हाफ आ गया, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा बच्चों, हमेशा हमेशा हमारी टंकी ढुलेगी, ठीक है। I hope you understand this question, ठीक है। तो एक सवाल surafce tension का करते हैं कम से कम, और भी बहुत बढ़िया बढ़िया सवाल हैं अपने पास, पर अगर मैं नहीं करूँगा surafce tension का तो तुम कहोगे कि सर आपने तो मज़े ले लिए, surafce tension का सवाल रह गया, ठीक है। सो ये जो है सवाल थोड़ा अच्छा सवाल है बच्चों, और I don't know कि मैं कर पाऊँगा, बट ट्राई करेंगे मिलके, ठीक है। तो बात यह है कि एक जो पानी की सरफेस होती है, बांध वगैरह होता है, ठीक है भाई, कैपिलरी में तो पानी का जो राइज होता है वो हमें पता है, पर ये बांध है, बांध भी तो जो है उसमें पानी का इस तरह से राइज होता है, ठीक है। जो पानी का लेवल है उससे जो चिपकता है साइड में, इस तरह से सरफेस बनती है। तो पानी जो है साइड में कितना राइज करता है ये हमें निकालना है, ठीक है। तो बच्चों ये सवाल ज़रूर ट्राई करो। हाँ बच्चों, बहुत शानदार सवाल है, बहुत काम का सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है, ठीक है। तो प्लीज़ ट्राई दिस क्वेश्चन. मैं स्क्रीन के बाहर जाता हूँ, पॉज करो, डेफिनेटली ट्राई करो।
ठीक है बच्चों, तो आई होप ये आप सवाल ट्राई किया होगा। और ये जो सवाल है इसको करने के कई तरीके हैं, मतलब दो तीन तरीके तो मैं जानता हूँ, बट जो सबसे सिंपल तरीका है वो एफ बी डी बनाने का है, ठीक है। और इसको एफ बी डी बना के हम इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो बच्चों इसमें कुछ चीज़ें माननी होती है, तो सबसे पहले हम सवाल पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो let's read the question. So water in a clean aquarium, clean aquarium मतलब ग्लास सरफेस है, कॉन्टैक्ट एंगल जीरो है, पानी को ग्लास पसंद है और बेबी को बेस पसंद है, ठीक है। और तो कुल मिला के ग्लास से पानी जो है अच्छे से चिपक जाता है, ठीक है। पानी को ग्लास पसंद है, अपने अपने लोगों को छोड़ के वो ग्लास से चिपक जाता है, और बाकी लोग जो है Surface Tension से एक दूसरे से फिर जुड़े रहते हैं, कड़ी बनाते रहते हैं, ठीक है। बट वो सब जो है आपको उसकी इतनी चिंता करने की जरूरत नहीं है। कुल मिला के पानी जो है थोड़ा सा हमेशा कभी भी ग्लास वाटर का है तो पानी ग्लास को दे दो, ठीक है। ग्लास को दे दो का क्या मतलब है, ठीक है, जैसे कि ये वैक्यूम है हमारे पास, ये वैक्यूम ये पूरा भरा हुआ है, ठीक है। तो पानी ऐसा कुछ होगा, वैक्यूम में क्या हो जाएगा बच्चों, वैक्यूम में पानी की जो सरफेस है पानी ऊपर चढ़ेगा, वैक्यूम है सॉरी, ग्रेविटी फ्री में क्या हो जाएगा बच्चों, पानी ऊपर चढ़ेगा, ये पानी जो है ना इस तरह से सरफेस ले लेगा, ठीक है, इस तरह से सरफेस जो है पानी की होगी, पूरी तरह से ये चिपक जाएगा, ठीक है। और अगर ये कैपिलरी है तो कैपिलरी है तो पानी जो है इस तरह से चिपक जाएगा, ठीक है, तो थोड़ा अंदर कम हो जाएगा तो इस तरह से हो जाएगा, ठीक है। अंदर जो है पानी, पानी को ग्लास पसंद है, बहुत ज़्यादा पसंद है, तो ग्लास जो है अगर ग्रेविटी उसको नीचे चिपकने से नहीं रोकेगी तो उसके पूरी तरह चिपक जाता है। तो जब भी ग्लास पानी का सवाल आता है तो थोड़ा सा पानी ग्लास को दे दो, ठीक है, कि भाई तू रख, तो चिपका के रख, ठीक है। पानी को ग्लास पसंद है, सरफेस एंगल जीरो होता है, हालांकि इन सब चीज़ों की यहाँ पे जरूरत नहीं है, ठीक है। तो water in a clean aquarium forms a meniscus, इस चीज़ को मिनिस्कस कहते हैं। Apparently as shown in the figure, the surface tension of the water is given as this, ठीक है, इसको यूज करेंगे, गामा यूज करना है। Difference in height between the centre and at the edge of the meniscus is this, ठीक है, मतलब जो ये जो है अपेरेंटली एज है, ये सेंटर है, आई डोंट नो, कुल मिला के फिगर में ये एच निकालना है हमें, ठीक है। The value of x by nineteen हमें नियरेस्ट इंटीजर तक निकालनी है, ठीक, कुल मिला के हाइट निकालनी है बच्चों। हाँ, तो ये जो है ये सवाल जो है इसका सबसे आसान तरीका जो है वो इसको आप ध्यान रख लेना। इसका हम क्या करते हैं, इसका हम जो मिनिस्कस है उसका एफ बी डी बनाते हैं, और वो एफ बी डी बना के हम क्या करते हैं उसको उस पर हॉरिजॉन्टल फोर्सेस बैलेंस करते हैं, क्योंकि वर्टिकल में तो दिक्कत है ही नहीं, ठीक है, बता रही समझ में। फिर नीचे पानी तो है, पानी तो सपोर्ट दे देगा। हॉरिजॉन्टल कैसे करते हैं मैं बताता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले मिनिस्कस एक बार अच्छे से बना लेते हैं, ठीक है। ये हमारा मिनिस्कस है, हम्म, रुको, इसको मिनिस्कस है हमारा, ठीक है, और ये जो है दिस इज द मेनिस्कस। अच्छे से बना लेते हैं एक बार, बार बार तो बनाना नहीं है, ठीक है। ऐसा कुछ दिखता है। अब वो जो एक्वेरियम की लेंथ है वो भी ले लेते हैं, कुछ विड्थ जो है, ठीक है, उसको डब्ल्यू ले लेते हैं, ठीक है। और वहाँ पे भी हम जो है इन दोनों को इसी तरह से जोड़ देते हैं, ठीक है। और ये जो है हमारी नीचे वाली हाइट और ये जो है ऊपर वाली हाइट, ठीक है। तो हम जो है बच्चों क्या करेंगे, इस पानी पे, ये जो मिनिस्कस का पानी है ना, इस पे फोकस करेंगे। वाटर सरफेस है, है ना, ये हमारी वाटर सरफेस है, ठीक है, और ये है, ठीक है। तो इस पानी पे हम फोकस करते हैं। तो इस पानी पे, ये जो पानी है इसके अराउंड हम एक रेक्टेंगल बना सकते हैं, ठीक है, डैश लाइन से, जैसे कि वाल्टर लुइन बनाते हैं चौक से डैश लाइन, है ना, और हम जो है टेक्नोलॉजी का यूज़ करके बनाते हैं, ठीक है। तो अब वो जादू से बनाते हैं, ठीक है, pure magic, is a magician, okay. तो इसको हम मोटा मोटा जो है ऐसे कनेक्ट कर देते हैं और इसको मोटा मोटा ऐसे कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है, और इस लाइन को भी हम एक्सटेंड कर देते हैं, ठीक है। तो ये जो पानी की बॉडी है, और इस लाइन को हम नीचे भी एक्सटेंड कर देते हैं, यहाँ पे जो दिख नहीं रही है, और इसको ऐसे एक्सटेंड कर देते हैं इधर से, ठीक है। तो ये जो वाटर बॉडी है इसको मिला लेते हैं यहाँ, ठीक है। तो ये जो हमारी पानी की बॉडी है जिसकी ये कर्व्ड सरफेस है, अरे ठीक है, इसका हम एफबीडी बनाएंगे, वो भी सिर्फ हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल बना सकते हैं पर हॉरिजॉन्टल, ठीक है। तो इस सरफेस पे चूँकि एटमॉस्फेरिक प्रेशर पी नॉट है, ठीक है, और ये लेंथ जो है ये एल है और ये हाइट एच है, तो इधर जो फोर्स लगेगा वो लगेगा, इसका एरिया हो जाएगा L into H, P naught into H, ठीक है, इतना फोर्स लगेगा, ठीक है। उसके अलावा चूंकि ये सरफेस कनेक्टेड है पानी से, तो इस लाइन के अलोंग बाकी जो पानी है इस पे जो फोर्स लगाएगा वो लगाएगा टी इंटू एल, ठीक है। और उसके अलावा इधर दीवार से उस पर फोर्स लगेगा एफ, ठीक है। तो दीवार से जो इस पर फोर्स लगता है बच्चों एफ, वो फोर्स जो होता है वो कितना होता है ये आपको पता होना चाहिए। पानी जो दीवार पे फोर्स लगाता है वही फोर्स होगा। पानी दीवार पे फोर्स कितना लगता है, pressure at geometric centre into area, ठीक है। ये फॉर्मूला आपके काम का है। ज्योमेट्रिक सेंटर पे जो प्रेशर होता है इनटू एरिया, इतना दीवार पे फोर्स लगाता है तो दीवार भी इसी पे इतना ही फोर्स लगाएगी, ठीक है। अब यहाँ प्रेशर पी नॉट है, यहाँ प्रेशर पी नॉट है, ये हाइट एच है, ज्योमेट्रिक सेंटर पे प्रेशर जो होगा पी ले लेते हैं, ठीक है, पी जी सी ले लेते हैं। तो हमारा प्रेशर एट ज्योमेट्रिक सेंटर जो होगा वो कितना होगा, पी नॉट, यहाँ पी नॉट है, ये जगह पी नॉट है, ऊपर जाएंगे बच्चों क्या होगा, प्रेशर कम होगा, पी नॉट माइनस कितना कम होगा, रो जी एच बाय टू, ठीक है। तो ये हमारा हो गया। तो जो हॉरिजॉन्टल फोर्सेस लग रहे हैं दाईं तरफ और जो हॉरिजॉन्टल फोर्सेस लग रहे हैं बाईं तरफ, इनको हमें बराबर करना होता है, ठीक है। तो इनको जैसे बराबर करेंगे हमारा आंसर आ जाएगा। तो let us do this. So P naught into यहाँ पे एरिया होना चाहिए। अरे यार कुछ भी लिख देते तो मान लेते हो, बताओ तो सही। P naught into area is equals to P G C into area plus T into L, ठीक है। तो delta P into area, area कितना है, L into H equals to tension into L. तो यहाँ से एच हमारे पास आ गया, कितना आ गया, कितना आ गया, एच कितना आ गया, टेंशन बाय डेल्टा पी, ठीक है, कितना आ गया, टी बाय डेल्टा पी। कुछ गलत तो नहीं किए है, कुछ गलत तो नहीं किए, नहीं किए, ठीक है, नहीं किए, नहीं किए, नहीं किए। अच्छा हाँ, पर डेल्टा पी में भी तो एच है, डेल्टा पी में भी तो एच है, ठीक है, बच गए। डेल्टा पी कितना है, प्रेशर में डिफरेंस कितना है, रो जी एल से एल कट जाएगा, H square by two equals to T. तो यहाँ से हमारे पास हाइट आ गई and the question is solve, two T by rho g. याद भी कर सकते हो, पर क्या क्या याद करोगे, मुझे तो याद है नहीं। अरे फोन हम साइलेंट रखे थे, फिर भी फ़ोन आ गया, भगवान जाने ये नया फ़ोन है, ठीक है, क्या इसमें इशू है। Do not disturb is on, देखो बच्चों मैं नया फ़ोन है बहुत महंगा, ये देखो डू नॉट डिस्टर्ब फोकस का, अच्छा कोई बात नहीं, ठीक है, तो डू नॉट डिस्टर्ब ऑन है फिर भी फ़ोन बज गया, ठीक है बच्चों। बस एक सेकंड, इसको फ़ोन को मैं बंद कर देता हूँ, साइलेंट से काम नहीं चल रहा, तो हम क्वेश्चन फ़ोन को क्या करेंगे, बंद करेंगे। Media volume, call volume, ringtone, alarm volume सब बंद कर दिया, डन, ठीक है। नया फ़ोन लिया है, दिखाना चाह रहे थे, ठीक है, इसलिए किसी को बोले कि घंटी करना, साइलेंट वाइलेंट नहीं था, है नहीं, वो साइलेंट था, ठीक है। तो हमारा एच स्क्वायर आ गया two T by rho g, ठीक है, तो एच की वैल्यू आ गई root two T by rho g. तो अब ये कैलकुलेशन तो आप कर लोगे, H equals to root two T by rho g. हम करके बताएं क्या, ठीक है, बता देते हैं। उन्नीस उन्नीस से आ रहा है कहीं, तो root two into seventy three into ten to the power minus three, ठीक है, जब सब कराए इतना कराए तो इत, इतना सा क्या छोड़े, डिवाइडेड बाय दस की घात तीन इंटू दस, ठीक है। तो सेवेंटी थ्री इंटू टू कितना होता है बताओ ज़रा, ठीक है, सेवेंटी थ्री इंटू टू कितना होता है, छः, वन फोर्टी सिक्स, ये होता है वन फोर्टी सिक्स। तो root one forty six into ten to the power four और टेन टू दी पावर, तो ये हो गया ten to the power minus seven, ठीक है। हमें चाहिए आंसर में ten to the power minus four, तो ये हो गया हमारा बेसिकली, इसको मैं लिख लूँगा यहाँ से, अरे यार सब गलत हो गया, ठीक है, हाँ, ये two into seventy three into ten to the power four, ठीक है, अंडू करे, अंडू करे, तो रीडू करे, ठीक है, नेक्स्ट पेज पे गए, यहाँ तो सब सही है, H square equals to two T by rho g, जल्दी से करते हैं, ठीक है। तो इसको हम, अरे अंडू कर दिए, नॉर्मल इरेजर लेते हैं, ठीक है, तो पेन लेके ऐसे रब कर लेते हैं। ये कई बार ये कांड होता है, को बताना यार मेरे को कि कैसे ना हो, ठीक है। तो क्या कर रहे हैं हम, H square equals to two T by rho g, और जब इसको हमने सॉल्व किया था तो हमारे पास आया था अंदर चौदह सौ साठ into ten to the power minus four, अब चौदह सौ into ten to the power minus eight, तो ये हो गया root fourteen sixty into ten to the power minus four. Root fourteen sixty जो होगा कितना होगा, दस की घात होती है हज़ार, ठीक है, ग्यारह की होती है इक्कीस सौ दस, ठीक है, बारह की होती है, बारह की कितनी होती है, एक सौ बीस, टेन टू दी पावर होती सौ, कहाँ पहुँच गए, कुछ भी कर रहे हैं, ठीक है। पचास, पचास की आ, आ, पावर होती ढाई सौ, ठीक है, आ, और अगर चालीस लें तो चालीस की होती है सोलह सौ, चालीस की होती है सोलह सौ और तीस की होती है नौ सौ, ठीक है। तो ये जो होगा आ, मैं मान लेता हूँ करीब, चूँकि इसमें उन्नीस करना है तो चालीस की होती है सोलह सौ, तो उन्नीस, उन्नीस इसका रूट चौदह सौ साठ जो होगा वो कितना होगा, अड़तीस होगा, ठीक है, देख लेना अड़तीस ही होगा, ठीक है। तो ये होगा root thirty eight into ten to the power minus four, ठीक है। तो ये फटाफट कैलकुलेशन छोटी मोटी करनी आनी चाहिए, अगर इंटीजर करना है तो यही होगा आंसर हमारा आ जाएगा दो, ठीक है, ठीक है। तो क्वेश्चन कर लिया, तो किया क्या इसमें बच्चों, इसमें क्या किया हमने, हमें पूछा गया था पानी कितना राइज करता है। देखो सर ने तुम्हारा इतना अच्छा फिगर बनाया, इतने थ्री डी फिगर बनाया तुम्हारे लिए, ठीक है, कभी बनाया सर ने, कभी तुम्हारे लिए आज बनाया है, ठीक है। तो क्या कर रहे हैं भाई, ये जो पानी जो है, जो मिनिस्कस का जो पानी है, इसको हम एनालाइज कर रहे हैं बच्चों। तो इसको एनालाइज कर रहे हैं तो इसको बाकी पानी खींच रहा है, कुछ पानी दीवार ने चिपका लिया है, ठीक है, तो बाकी पानी खींच रहा है, हवा से प्रेशर इधर लग रहा है, बाकी पानी इधर खींच रहा है, दीवार भी फोर्स लगा रही है। दीवार कितना फोर्स लगाती है बच्चों, ज्योमेट्रिक सेंटर इनटू एरिया, ये डिराइव कर सकते हो, बहुत आसानी से डिराइव होता है, ठीक है। तो आ, ये फोर्स होता है, तो नेट फोर्स जीरो कर दिए तो हमारा ये एक्सप्रेशन निकल के आ गया, ठीक है। और ये जो एक्सप्रेशन निकल के आया है इसमें वैल्यू डाली तो हमने सॉल्व कर लिया, ठीक है। तो, तो आप ये सिर्फ इसलिए कराया कि आप ये नहीं कहें कि भाई हाँ surafce tension का तो आपने कराया नहीं, आपने जो है ना सर बेवकूफ़ बना दिया, ठीक है। तो एक सवाल करते हैं बच्चों, एक सवाल और करते हैं, अच्छा सा सवाल है, सिंपल सा सवाल है, उसके बाद हम इसको क्लास को छोड़ देंगे, ठीक है। तो जल्दी से आप वीडियो पॉज करके क्वेश्चन पढ़िए, लंबा सवाल दिख रहा है पर है नहीं, ठीक है, स्टार्ट करो, ठीक है। तो मैं पढ़ता जाता हूँ सवाल क्या है। तो the diagram below show schematically two situations dealing with a with an homogeneous, homogeneous में एच साइलेंट होता है क्या, एन लिखा है वहाँ पे, होमोजीनियस में एच साइलेंट होता है, विथ अ होमोजीनियस होना चाहिए ना, अंग्रेजी नहीं पढ़ रहे हम, ठीक है, with an homo homogeneous, H silent तो homogeneous, with an homogeneous aluminium sphere radius two centimetre, ठीक है, चीज़ें मार्क करना चालू करो, रेडियस दो सेंटीमीटर है और इसकी एल्यूमिनियम की डेंसिटी टू पॉइंट सेवन जो है रिलेटिव है, वैसे सत्ताईस सौ है। सिलेंडर सिलेंड्रिकल फ्लास्क फ्लास्क है, ये जो फ्लास्क है ये सिलेंडर जैसा है, इसकी अंदर वाली रेडियस पाँच है और आ, इसका जो द्रव्यमान है पाव भर का है, पाव भर का सिलेंडर है, ठीक है। पानी है अंदर, पानी की डेंसिटी हज़ार है, उसको कुछ नहीं करेंगे। एंड होल्डिंग अपरेटस, तो ये जो है this thing is basically, this thing is holding apparatus, ठीक है।
होल्डिंग अपरेटस, उसका द्रव जो मास है वो आधा किलो से थोड़ा सा ज़्यादा है, ठीक है, उसको भी मार्क कर देते हैं, आधा किलो है इस होल्डिंग अपरेटस का। From which the sphere can be suspended. In the two situation we have, तो पहली सिचुएशन है तो ये वेइंग स्केल है, दिस थिंग ये वेइंग स्केल, तो वेइंग स्केल पे होल्डिंग अपरेटस है, इसमें से हमें रीडिंग मिलेगी, ठीक है, उससे हमने रस्सी लटका रखी है। The holder is placed on top of the scale with the sphere suspended from it. The sphere is fully submerged in the flask which is held off the scale. अच्छी बात है जी, ठीक है। दूसरी सिचुएशन में हमने क्या किया है कि फ्लास्क को हमने स्केल पे रख दिया है, ठीक है। तो हाइट ऑफ द वाटर, अच्छा अभी सवाल खत्म नहीं है, डेटा खत्म नहीं हुआ, इस टेन बाय पाई, अच्छी बात है, पानी की ये हाइट है। Assume that the suspension part of the holding apparatus is of the negligible mass, अच्छा ये रस्सी का मास हमें नेग्लिजिबल करना है, and volume, and delta M is M B minus M A, where M B is the reading in the second part, ठीक है, and M A is the reading on the second part respectively with respect, ठीक है। Then find the value of delta M, ठीक है, क्या फर्क आया, ठीक है। अब इसको हम कर सकते हैं, इसको करने के दो तरीके बच्चों, एक तरीका जो है वो बहुत लंबा है, एक तरीका जो है बहुत छोटा है, ठीक है। पहले तो इसको हम किससे करेंगे, हम दोनों से करेंगे, पहले हम बहुत लंबे से करेंगे फिर बहुत छोटे से। क्यों? क्योंकि बहुत छोटा जब तक हम अप्रिशिएट नहीं कर पाते जब तक कि हम इसको लंबे तरीके से ना करें। आ रही बात समझ? क्या बात करो सर, नहीं सही बात है, ठीक है। तो सबसे पहले सबसे पहले हम लंबा तरीका करते हैं, ए का मास निकालते हैं, ठीक है। ए जो है इसमें होल्डिंग अपरेटस जो है, ठीक है, तो फर्स्ट केस लेते हैं, फर्स्ट केस लेते हैं बच्चों। तो फर्स्ट केस में हमारा जो है यहाँ पे बना लेते हैं। फर्स्ट केस में ये हमारा होल्डिंग अपरेटस है और ये जो है यहाँ पे हमने फिक्स कर रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे इसको मशीन से नॉर्मल मिल रही है, नॉर्मल ही वैल्यू होती है। यहाँ पे इस पर टेंशन टी लग रही है और यहाँ कहीं इसका खुद का एम जी लग रहा है, ठीक है। तो पहले केस में जो रीडिंग है एन, वो होगी हमारी टेंशन। और टेंशन क्या होगी बच्चों, इस रस्सी में टेंशन क्या होगी, अभी निकाला था हमने, टी बराबर क्या होता है, delta rho into V into G, ठीक। तो हमारा नॉर्मल जो हो जाता है वो कितना हो जाता है, इसका होल्डिंग अपरेटस का लिस्ट क्या साइन यूज़ किया है, होल्डिंग अपरेटस के एम डी यूज़ किया है, ठीक है बच्चों, एम डी हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हम जो है ना इसको मिटना मत यार, पूरा बोर्ड उल्टा सीधा ना हो जाए, बस इतनी मेहनत करिए एम डी। तो नॉर्मल जो हमारा हो जाएगा उसकी रीडिंग जो है, और जीत की तो मतलब है नहीं, तो हो जाएगा M D plus delta rho into V, ठीक है। मास में डिफरेंस निकालना है, तो दिस इज एन वन, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। सेकंड केस में हमारे पास ये जो है, ये जो है हमारा होल्डिंग अपरेटस है, उसके अलावा ये बॉल है और ये जो है वो हमने वो जो है सिलेंडर और पानी भी यहाँ पे ला के रख दिया है, ठीक है। सिलेंडर और पानी भी यहाँ पे लग के रख दिया है, ठीक है। तो सेकंड केस में हमारे पास जो नॉर्मल होगा वो क्या होगा, वो होगा एम डी, होल्डिंग अपरेटस का मास, ठीक है। अब टेंशन की तो हमें चिंता करनी ही नहीं है, ठीक है भाई, सारी की सारी चीज़ रखी है, टेंशन तो इंटरनल फोर्स हो गया ना। अरे दो चीज़ों में फोर्स लग रहा है बीच में दस न्यूटन, ठीक है, ठीक है, उसकी वजह से एक पे फोर्स कम हो जाएगा, वर्टिकल लग रहा है दस न्यूटन, पर जब दोनों को लाके रख दोगे तो एक पे बढ़ रहा है एक पे कम हो रहा है, इट डजेंट रियली मैटर, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास जो हो जाएगा एम डी, ठीक है, प्लस जो भी इसका आ, था आ, टेंशन की तो हमें चिंता करनी नहीं है, ठीक है, plus mass of the ball, ठीक है, मास ऑफ द स्फीयर हमें नहीं दिया है, ठीक है, और मास ऑफ द वाटर वो भी हमें नहीं दिया है, plus mass of the mass of the क्या कहते हैं फ्लास्क, वो हमें दिया है, ठीक है। और क्या यूज़ करना उसके लिए, उसके लिए हमें यूज़ करना एम एन, ठीक है। तो ये हो जाएगा mass of the ball, mass of the ball लूँगा मैं रो एल्यूमिनियम इंटू जो भी उसका वॉल्यूम है, वॉल्यूम एल्यूमिनियम, यहाँ पे वी लिया था तो उसको वी ही ले लेता हूँ, ठीक है, V G plus M S plus पानी का वॉल्यूम, तो पानी का वॉल्यूम रो वाटर इंटू पूरे का volume V naught minus V into G, ठीक है। तो इन दोनों का डिफरेंस अगर हमें निकालना है तो एन टू जो हो जाएगा वो हो जाएगा M D plus delta rho into V G plus M S plus rho W into V into G, ठीक है, ठीक है। तो इन दोनों का जो डिफरेंस निकालेंगे तो हमारा जो डेल्टा एम आएगा इंटू, अच्छा यहाँ पे कहीं पे जी यूज़ करें कहीं पे जी यूज़ नहीं किए, ऐसे कैसे करते हो पांडे जी, ठीक है। तो सिर्फ रीडिंग में जो है उसको एन टू एन वन कह रहे हैं, तो डेल्टा एम हमारा सीधा सीधा हो जाएगा, बाकी सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। Mass of cylinder plus rho of water into V, ठीक है। तो इन दोनों का डिफरेंस ये आ गया, तो हमारा जो आंसर है वो हो जाएगा mass of cylinder M N, M N बोले थे पाव भर है वो, ठीक है, एम एन का हमने शुरू से एम एस यूज़ कर लिया तो उसको भी चेंज करें कर देते हैं, हाँ रोज़ रोज़ तो करते नहीं है सवाल, तो जिस दिन करें उस दिन अच्छे से करें। तो डेल्टा एम हमारा आ जाएगा ग्राम में निकालना है, किसमें निकालना है, डेल्टा एम इन ग्राम में निकालना है। तो इक्वल्स टू ढाई सौ gram plus rho of water is हज़ार इंटू वॉल्यूम ऑफ वाटर। अच्छा ग्राम में लेना है, ग्राम पर सीसी, तो रो ऑफ वाटर इज वन, ठीक है, rho water is one into centimetre cube, centimetre cube में ही हमें सब रखना है, ठीक है, वॉल्यूम सेंटीमीटर क्यूब में रखेंगे। तो सेंटीमीटर क्यूब में कितना हो जाएगा हमारे पास, इनर रेडियस पाँच, ठीक है, हाइट दस बाय पाई, तो सिलेंडर का वॉल्यूम होता है pi r square h, pi inner radius पाँच आर स्क्वायर इंटू एच, तो ढाई सौ ढाई सौ आधा किलो, आधा किलो का फर्क आएगा। तो ये हो गया थोड़ा सा लंबा मेथड, ठीक है। अब इसको छोटा मेथड में कैसे करेंगे मैं बताता हूँ, ठीक है, करें। तो पहले जो था रीडिंग जो थी, पहले रीडिंग जो थी क्या थी, एपरेटस का वेट, ठीक है, और टेंशन, टेंशन क्या थी, इसका मास माइनस बायंसी फोर्स, ये थी। अब क्या फर्क आया, अब क्या फर्क आया कि इसका minus mass minus buoyancy force था, ठीक है। अब एक तो ये सिलेंडर आ गया और ये पानी आ गया, ठीक है। अभी जो पानी आया है, जो पहले जो क्या था माइनस बायंसी फोर्स था, बायंसी फोर्स पानी पे था, ठीक है, तो वो तो कैंसिल हो गया। अरे बात समझ में? तो हमने पानी को जो हटा के जो ये बॉल रखी थी, तो उसकी वजह से जो फर्क आया था उसमें टेंशन में, मान छोड़ो ऐसे देखो कि देखो पहले जो था हमारे पास, पहले हमारे पास क्या था, ये अपरेटस था और ये टेंशन थी, चलो ऐसे देख लो, ठीक है। अब हमारे पास क्या है, अब हमारे पास ये अपरेटस है, अपरेटस पे टेंशन है, ठीक है। उसके अलावा ये जो सिस्टम है, ये जो सिस्टम है इसमें जो पानी है उसके ऊपर टेंशन है, ठीक है। अब वो टेंशन क्या करती है, जो पानी डिस्प्लेस कर रहा है उतना ही फोर्स लगाएगी। भाई पानी को तो पता ही नहीं पड़ा ना कि यहाँ पे एल्यूमिनियम या वाटर है। हमारी बात समझ में है? अरे भाई जो हमारे ऊपर जो फोर्स है, इस एल्यूमिनियम का अगर मैं एफबीडी बनाऊँ तो इस पे इससे खुद का नीचे एमजी लग रहा है, उस खुद का टी लग रहा है, उसके अलावा एफबी लग रहा है, ठीक है। पानी की बात करें तो पानी में इस एल्यूमिनियम की वजह से क्या लग रहा है, इधर एफबी लग रहा है। तो अगर यहाँ पे एल्यूमिनियम नहीं होता, पूरा पानी होता, तो भी चीज़ सेम ही रहती। तो हमें क्या करना है, ऊपर जो पहले हमने निकाला उससे अलावा क्या एक्स्ट्रा आया, एक तो सिलेंडर एक्स्ट्रा आया और ये पूरा का पूरा पानी एक्स्ट्रा आया। क्यों? क्योंकि पानी का जो बायंसी फोर्स है वो पानी के बराबर ही होता है। एल्यूमिनियम जो आ, पे जो ऊपर फोर्स लगा रहा है वो जो नीचे लगा रहा है वो यहाँ पे एल्यूमिनियम हो या पानी हो, फोर्स सेम लगता है, ठीक है। तो एक्स्ट्रा क्या आया, ये आया, वो पानी आया।
ठीक है, बात समझ में आई? जब हमने इसको यहाँ पे रख दिया तो एक्स्ट्रा क्या आया? एल्यू, एल्यूम, वो एल्यूमिनियम का पॉट आया, उसके अंदर पानी आया, पानी क्या इतना कम आया? हाँ, पर यहाँ पे पानी होता तो उस पर भी इतना ही फोर्स लगता, तो बाकी चीज़ों को कंसीडर करने की जरूरत नहीं है, पानी के बराबर होगा। ठीक है, तो उन दोनों का डिफरेंस होगा और हमारा आंसर जो आएगा, इसका आंसर आएगा कितना आएगा, 500 ग्राम। एक्स्ट्रा क्या आया? एक तो सिलेंडर आ गया, सिलेंडर में पानी आ गया, ठीक है, और पानी पे एल्यूमिनियम की वजह से नीचे लगने वाला फोर्स आ गया। वो कितना फोर्स है? वो इतना ही फोर्स है जितना वहाँ पे पानी होता। तो हमें कुछ नहीं करना है, सीधा सीधा रो ऑफ वाटर इंटू पूरा जो है वॉल्यूम है सिलेंडर का, वो कंसिडर करना है और एक सेकंड में हमारा आंसर आ जाए। ठीक है बच्चों, सो आई होप ये आपको समझ में आई होगी चीज़ें। आज जो हमने ये पढ़ी, हमने क्या क्या पढ़ा बच्चों? आज हमने एक सिलेंडर को एक्सेलरेट किया उस पर इंक्लाइंड पे, तो उस पर जो है अलग अलग केसेस में जब म्यू जीरो है तो पैरेलल हो जाएगा, म्यू इतना ज़्यादा है कि रुका हुआ है तो ग्राउंड के पैरेलल हो जाएगा, म्यू बीच में है तो कितना एंगल बनाएगा बच्चों, टेन इनवर्स म्यू एंगल बनाएगा। ये हमने डिराइव किया, ठीक है, इसको आप देख लेना कैसे हमने किया। उसके अलावा हमने वाटर को एक्सेलरेट किया ऊपर, तो उस सवाल में हमने अलग अलग तरीके से किया, बट इफेक्टिवली मेन चीज़ क्या है कि अगर वाटर एक्सेलरेटेड है, इट डजेंट मैटर, हम जी की जगह जो है हर चीज़ में जी की जगह सीधे सीधे जी इफेक्टिव यूज़ कर सकते हैं, जी के लिए डिराइव कर सकते हैं और जी इफेक्टिव यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, फिर हमने ये JEE Advanced का एक अच्छा सवाल किया। इसमें जो डेंसिटी है वो अगर आधी है, आधी से कम है, आधी से ज़्यादा है तो कितना भरेगा भाई? आधी से कम है, हाफ सबमर्ज है तो पानी अंदर आधे से ज़्यादा होगा, और आधी से ज़्यादा है तो अंदर पानी आधे से कम होगा। और ये जो सवाल है दिखने में ऑब्वियस लगता है, तो इसको समझने में थोड़ी सी मेहनत लगती है बच्चों, एकदम से ये होता नहीं है। ठीक है, फिर हमने एक बलून का सवाल किया कि भाई बायंसी जो है फ्लूइड में एयर तो होती है, उसका सवाल किया, P equals to N R T को एक बार यूज़ किया, डबल चेक किया, आंसर नहीं आया। फिर एक बहुत ही सिंपल सवाल किया बच्चों, पानी जो है चार लीटर डालोगे जी, चार के जी की डालोगे, फ्लोट कर रही है तो चार लीटर पानी डिस्प्लेस करेगा। इस बेसिक कंसेप्ट पे हमने सवाल किया and we did a lot of questions, जो कि हमने surafce tension के भी सवाल किए। और एक सवाल किया क्योंकि, और ये जो था T one by T two क्या, इसमें भी हम फंसे थे बट हम निकल गए। ठीक है, सो आई होप ये जो अलग-अलग सवाल हमने किए हैं आप करें, अच्छे से करें, आप सीखें, समझें, आगे बढ़ें और बहुत ही अच्छे से जो है आप इन चीज़ों को करें। ठीक है, I really really enjoyed this chapter, I hope आप भी एंजॉय करें। थर्मल Physics फिर हम शुरू करते हैं जल्दी। चलिए बच्चों, थैंक यू।